What's up everyone, welcome back to the channel. तो गाइस हम लोग आ गए हैं डे 21 ऑफ आवर 21 डेज रिवीजन सीरीज। आज कैश फ्लो का वीडियो लगभग दो घंटे का था, बट मैं बहुत गारंटी के साथ कह सकता हूं कि आपने एक बार वो वीडियो पूरा करा ना तो आपको कैश फ्लो का बड़ा क्वेश्चन तो बिल्कुल भी गलत नहीं होगा, और कैश फ्लो का क्वेश्चन बड़ा ही आना है, है ना। तो आप लोग को कैश फ्लो के मैंने दो पार्ट्स कराए हैं, एक में मैंने सारे बेसिक्स और एक क्वेश्चन कराया था, वो एक घंटे का था, और आज वाले पार्ट में चार क्वेश्चंस थे जो बहुत इंपॉर्टेंट है। उसी तरीके से बच्चों अब ये पार्ट Issue of Shares का होने वाला है, जिसके अंदर हम जितने भी क्वेश्चंस करेंगे वो मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट होंगे। और आपने अगर ये सारे क्वेश्चंस कर लिए तो मैं पूरे दावे के साथ ये बात बोल सकता हूं कि भैया आपका बड़ा क्वेश्चन तो गलत होगा ही नहीं, और आप बहुत अच्छे से हर प्रकार का क्वेश्चन कर पाओगे, क्योंकि वो सारे क्वेश्चंस इस पार्ट में कवर हो जाएंगे। तो बहुत ध्यान से देखना, हो सके तो दो बार तीन बार देखना, आज पूरा होने के बाद कल फिर बैठ के रिवाइज करना। तो कैश फ्लो और शेयर्स जो आज का दिन है ना बेटा जी, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। तो जाओ जाके कमेंट सेक्शन में अटेंडेंस लगाओ, इस पार्ट को एंजॉय करो और कंप्लीट कर दो अपने Issue of Shares के हर तरीके के क्वेश्चन। और उसके बाद हम लोग बस इकोनॉमिक्स को मिलते हैं और खत्म करते हैं। चलिए जल्दी से लेट्स बिगिन। आपके पास शेयर्स में ना, अगर हम शेयर्स की बात करें तो शेयर्स में तीन केसेस बन सकते हैं। सबसे पहला केस बनता है अंडर सब्सक्रिप्शन, अंडर सब्सक्रिप्शन, ठीक है। दूसरा केस बनता है हमारे पास फुल सब्सक्रिप्शन, और तीसरा केस हमारे पास बनता है ओवर सब्सक्रिप्शन। अब इसको समझने की कोशिश करना कि क्या होता है अंडर सब्सक्रिप्शन, क्या होता है फुल सब्सक्रिप्शन, क्या होता है over subscription. Let's talk about under subscription first कि अंडर सब्सक्रिप्शन क्या है। देखो अगर हम बात करें अंडर सब्सक्रिप्शन की तो इसका मतलब है कि जितने नंबर ऑफ शेयर्स कंपनी ने इशू करे हैं उतने नहीं बिके हैं। यानी फॉर एग्जांपल कंपनी ने ऑफर करे वन लाख शेयर्स और पब्लिक ने अप्लाई करा मात्र 95,000 शेयर्स के लिए, तो इसको हम अंडर सब्सक्रिप्शन बोलते हैं। यहाँ पे आपका पूरा क्वेश्चन 95,000 शेयर्स से होगा, पूरा क्वेश्चन जितनी भी एंट्री होगी वो 95,000 से होगी। क्यों? क्योंकि भाई पब्लिक ने खरीदा ही 95,000 शेयर्स हैं, तो क्वेश्चन पे कोई इंपैक्ट नहीं आता, 95,000 से पूरा क्वेश्चन आप कर सकते हो, ठीक है। फुल सब्सक्रिप्शन का मतलब क्या होता है कि जनता ने एक लाख शेयर कंपनी ने ऑफर करे और एक लाख ही खरीद लिए, फुल सब्सक्रिप्शन। तो यहां पे भी आपका पूरा क्वेश्चन एक लाख शेयर से हो जाता है। इस पर्टिकुलर केस में भी आपको कोई भी प्रॉब्लम क्वेश्चन में नहीं आती। प्रॉब्लम कहां आती है? प्रॉब्लम आती है ओवर सब्सक्रिप्शन में कि कंपनी ने ऑफर करे एक लाख शेयर्स और एप्लीकेशन आ गया एक लाख बीस हजार शेयर्स के लिए। इस तरीके की चीजें। अब ऐसा हो सकता है मार्केट में यार, किसी शेयर होल्डर को पता थोड़ी ना होता है कि कितने शेयर ऑलरेडी बिक चुके हैं, कंपनी ही तो अलॉट करेगी ना। तो मैंने एक तरीके से बीस हजार के लिए अप्लाई कर दिया, किसी ने दस हजार के लिए अप्लाई कर दिया, किसी ने पांच हजार के लिए अप्लाई कर दिया, ऐसे करते करते टोटल एप्लीकेशन एक लाख बीस हजार का आ गया कंपनी के पास, जबकि शेयर सिर्फ कितने हैं, एक लाख। अब कंपनी क्या करती है, या तो कंपनी जो एक्स्ट्रा ट्वेंटी थाउजेंड है उसको वापस कर दे, या तो जो एक्स्ट्रा ट्वेंटी थाउजेंड है उसको वापस कर दे, और या फिर कंपनी ये बोले कि हम इनको प्रोपोर्शनेटली अलॉट करेंगे। सर प्रोपोर्शनेटली का क्या मतलब है? प्रोपोर्शनेटली का मतलब है कि टोटल एक लाख बीस हजार शेयर की जगह हम एक लाख ही इशू करेंगे। इसका मतलब हम हर बारह शेयर पे दस शेयर अलॉट करेंगे, यानी अगर आपने बारह शेयर मांगे हैं तो आपको दस मिलेंगे, दो नहीं मिल पाएंगे। अगर मैं इसको और सिंप्लीफाई करूं तो अगर आपने छह शेयर मांगे हैं तो आपको पांच ही मिलेंगे। फॉर एवरी सिक्स शेयर्स आपको सिर्फ पांच शेयर अलॉट होंगे। इसको हम प्रोपोर्शनेट अलॉटमेंट बोलते हैं, इसी को हम लोग बोलते हैं प्रो राटा। इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, प्रो राटा। प्रो राटा का मतलब होता है प्रोपोर्शनेटली शेयर्स को इशू करना, क्योंकि सारे को, सभी शेयर होल्डर्स को तो नहीं दे पाएंगे ना, तो प्रोपोर्शनेटली कैसे देते हैं, कुछ ना कुछ सिस्टम बनाते हैं कि कंपनी भाई कम शेयर्स देती है, मतलब आप जितने भी मांगोगे ना आपको उससे कम मिलेंगे। इसको हम बोलते हैं प्रो राटा अलॉटमेंट, यानी प्रोपोर्शनेट अलॉटमेंट। अब इसके क्वेश्चन कैसे आएंगे? अच्छा सर प्रो राटा होता कब है? प्रो राटा सिर्फ और सिर्फ ओवर सब्सक्रिप्शन के केस में होता है, याद रखना। अंडर सब्सक्रिप्शन और फुल सब्सक्रिप्शन में तो नॉर्मल क्वेश्चन चलता रहता है। प्रो राटा कहां पे आता है? हमेशा ओवर सब्सक्रिप्शन के केस में, ठीक है। अब प्रो राटा को समझने से पहले, ओवर सब्सक्रिप्शन को समझने से पहले एक हम फुल सब्सक्रिप्शन का क्वेश्चन कर लेते हैं, पूरा बड़ा क्वेश्चन जिसमें फुल सब्सक्रिप्शन की बात हुई हो, फिर प्रो राटा वाला क्वेश्चन करते हैं। चलो पहले फुल सब्सक्रिप्शन का क्वेश्चन देखते हैं क्या है हमारे पास। फुल सब्सक्रिप्शन का क्वेश्चन है हमारे पास, ये रहा। Dinesh limited invited applications for ten thousand equity shares, ten each, दस हजार शेयर दस रुपए का एक है। पैसा कैसे कैसे मांगा है? One two three and balance, यानी चार रुपए। तो दस हजार शेयर दस का एक, हाथों हाथ हम इसका बेसिक सिस्टम बना के चलते हैं कि दस हजार शेयर्स कंपनी इशू कर रही है और दस रुपए का एक है, one rupees, two rupees, three rupees, four rupees, इस तरीके से इशू करे जा रहे हैं। ठीक है सर, बिल्कुल सही है। उसके बाद क्या हुआ है? अरे भाई ऐसी चीजें मत खोला करो। वन टू थ्री फोर, The issue was fully subscribed. अब यहां से आपको लॉजिक को पकड़ना है। इशू कैसा है? फुली सब्सक्राइब्ड है। फुली सब्सक्राइब्ड का मतलब कि अगर आपने, अ, 10 शेयर के लिए अप्लाई करा है तो 10 ही आपको मिलने वाले हैं, ओवर सब्सक्रिप्शन नहीं हुआ है। यहाँ पे ओवर सब्सक्रिप्शन होता है तो प्रोराटा होता है, फुली का मतलब फुल सब्सक्रिप्शन, ठीक है। Ram to whom 100 shares were allotted failed to pay allotment money and his shares were forfeited immediately after allotment. Ram जिसके पास 100 शेयर्स हैं वो अलॉटमेंट नहीं दे पाया। राम जिसके पास 100 शेयर्स हैं फेल टू पे अलॉटमेंट, उसके शेयर यहीं पे फॉरफिट हो गए। मैंने ऐसे लिख लिया कि उसके शेयर्स यहीं पे अलॉटमेंट के बाद ही फॉरफिट हो गए। ओके जी, इसके बाद राम की बात हो गई है। Ram to whom 100 shares were allotted failed to pay allotment money and his shares were forfeited after allotment. Shyam to whom 150 shares were allotted failed to pay the first call, उसके शेयर्स भी फॉरफिट कर दिए गए आफ्टर द फर्स्ट कॉल। ठीक है, श्याम के पास 150 शेयर्स थे, श्याम जिसके पास 150 शेयर्स थे, ये दिया, ये दिया, फर्स्ट कॉल नहीं दिया और फर्स्ट कॉल के बाद इसके शेयर्स फॉरफिट हो गए। उसके बाद फाइनल कॉल मांगी गई और आगे लिखा है एक शेयर होल्डर है मोहन जिसके पास मात्र 50 शेयर्स है, if I am not wrong. Mohan, Mohan to whom 50 shares were allotted failed to pay the second and final call, his shares were also forfeited. ठीक है जी, इसके शेयर्स भी फॉरफिट हो गए हैं। ठीक है, इसने ये दिया, ये दिया, ये दिया, ये नहीं दिया, यहां पे हो गए फॉरफिट। और फॉरफिट होने के बाद ये सभी शेयर्स, ये भी, ये भी और ये भी लास्ट में री इशू हो गए हैं। लास्ट में री इशू हो गए हैं। री इशू हमेशा लास्ट में करना होता है, तो उसके बाद बाद में करेंगे, पहले यहां तक पहुंचने की कोशिश करते हैं कि ये क्वेश्चन होगा कैसे। ठीक है, अब देखो सबसे पहले तो आपको क्वेश्चन समझ आ जाना चाहिए कि ये, ये इस क्वेश्चन में हुआ है। ऑलराइट, अब मुझे क्वेश्चन पढ़ने की जरूरत नहीं है, मेरे सामने टेबल है, मैं इसकी मदद से पूरा क्वेश्चन कर सकता हूं। अब देखो सबसे पहले एप्लीकेशन मनी आएगा। एप्लीकेशन मनी आने की क्या एंट्री होती है? Bank account debit, bank account debit to share application account. ये आपको पता है, bank account debit to share application account पहली एंट्री होती है, जो कि होगा दस हजार इंटू वन, टेन थाउजेंड इंटू वन, दस हजार रुपए से एप्लीकेशन आ गया। Bank account debit to share application. अगला share application account debit to share capital, bank account debit to share application, share application debit to share capital, यही दस हजार रुपए कैपिटल में ट्रांसफर हो गए। फर्स्ट एंट्री डन, पहला स्टेप डन। पहले स्टेप में कुछ टिपिकल नहीं था, एक रुपए का काम था, ये सब कर दिया हमने। ठीक है, अब अलॉटमेंट पे आ जाते हैं। सर अलॉटमेंट में कुछ हाईलाइटेड है क्या? बिल्कुल है। देखो अलॉटमेंट में ये एरियर है और इसके शेयर फॉरफिट भी करने हैं अलॉटमेंट के बाद। तो चलो शुरू करते हैं। अलॉटमेंट का पैसा मांगो, share allotment account debit Share allotment account debit to share capital, share allotment account debit to share capital, दस हजार इंटू दो, दस हजार इंटू दो, बीस हजार, बीस हजार। जब मिलेगा बेटा जी तो यहाँ पे प्रॉब्लम क्या आई कि Ram was unable to pay his amount, Ram का पैसा नहीं आ पाया, तो हम करेंगे bank account debit, bank account debit, जो पैसा नहीं आया उसको क्या बोलते हैं, calls in arrears, calls in arrears debit to share allotment. जो पैसा नहीं आता नुकसान है, एरियर है। शेयर अलॉटमेंट आपके पास आ गया ट्वेंटी थाउजेंड। ये बच्चे जितना मैंने डेबिट करा उतना ही क्रेडिट करा, क्योंकि मैंने कॉल्स इन एरियर्स का अकाउंट ओपन करा है। कॉल्स इन एरियर्स कितना हुआ है, राम के पास हंड्रेड शेयर्स थे, हंड्रेड पे टू रुपीज, हंड्रेड शेयर थे ना राम के पास, दो रुपए नहीं दिए, तो हंड्रेड इंटू टू, दो सौ का एरियर, तो twenty thousand minus two hundred is nineteen thousand eight hundred आपको रिसीव होंगे। ये आपको मिल जाएगा। बैंक का पैसा हमेशा बैलेंस में निकालना है, कितना आया ये हमने बैलेंस में निकाला। इसके बाद क्या करना है सर, अब बच्चे सबसे इंपॉर्टेंट बात, शेयर्स को फॉरफिटेड करना है, ठीक है, फॉरफिट करना है। शेयर फॉरफीचर की एंट्री सीखनी होगी आपको, उसके लिए हमने एंट्री सीखी है। क्या एंट्री बनती है, देखो एंट्री बनेगी हमारे पास basically share capital account debit, forfeiture की एंट्री दूसरे पेन से करते हैं। शेयर, अरे कभी वाइट हो रहा कभी येलो, हाँ, share capital account debit to, to बच्चे उस कॉल का नाम लिखते थे जो पैसा नहीं मिला, है ना, बट उस कॉल की जगह हमने यहाँ पे कॉल्स इन एरियर्स यूज करा है। तो कभी भी ऐसा हो जब आप बड़ा क्वेश्चन कर रहे हो और आप calls in arrears account open कर रहे हो, तो फॉरफीचर के टाइम पे आप इसी को क्लोज करोगे, ये याद रखना। अगर आपको सिर्फ फॉरफीचर की एंट्री आ रही है तब तो आप सिंपली कर सकते हो टू शेयर अलॉटमेंट कि भाई अलॉटमेंट नहीं मिला था, बट क्योंकि यहाँ पे हमने calls in arrear account open करा था तो दैट इज वाई बड़े क्वेश्चन में आप कॉल्स इन एरियर्स को ही क्लोज करोगे। तो यहाँ पे आप अलॉटमेंट ना लिख के क्या लिखने वाले हो, to calls in arrears. Calls in arrears किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, अलॉटमेंट को ही रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। एंड टू जो मिल गया उसको हम बोलते हैं शेयर फॉरफीचर। अब यहाँ पे ध्यान दो, नंबर ऑफ शेयर फॉरफिटेड, मैंने आपको अलॉटमेंट उसमें फॉरफीचर में सिखाया है कैसे करते हैं। Number of share forfeited hundred into called up, called up कितना है बच्चे अभी तक, कॉल्ड अप सिर्फ थ्री रुपीज है, अभी हम यहीं पे हैं, थ्री ही कॉल्ड अप है अभी तक, तो hundred into three, three hundred.
एरियर ये एज इट इज, ये वाला एज इट इज 200, तो ये आपका 100 का प्रॉफिट हो जाएगा। ये मिल चुका है आपको, ये बैलेंस में आ गया। तो यहाँ पे आपको ज्यादा सोचना नहीं पड़ेगा, जितना आपने कॉल्स इन एरियर ऊपर डेबिट करा है उतना ही फॉरफीचर में क्रेडिट कर देना और क्वेश्चन हो जाएगा। डन। अब हम करते हैं फर्स्ट कॉल के लिए। फर्स्ट कॉल मांगनी है। अब देखो यहाँ पे फिर एक फॉरफीचर है और फिर उसको फॉरफिट भी करना है, एरियर है और फिर उसको फॉरफिट भी करना है। चलो पहले तो यहाँ तक का स्क्रीनशॉट लो, नोट करो, ध्यान से देखो इस चीज को। ये दो एंट्रीज काफी इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है, इनको ध्यान से देखना। ऑलराइट, डन। अब कई जगह पता क्या होता है बच्चों, कई जगह ना कॉल्स इन एरियर्स ओपन नहीं करा होता। अगर कॉल्स इन एरियर्स ओपन नहीं करा होता उस केस में क्वेश्चन में क्या होता है, यहाँ पे भी 19800 और यहाँ पे भी 19800 आ रहा होता है कि वो यहाँ पे 20 ना लिख के 19800 ही लिखेंगे। तो उस केस में आप यहाँ पे शेयर अलॉटमेंट लिख सकते हो। पर्पस पता क्या है? पर्पस ये है कि कोई भी अकाउंट जितने अमाउंट से ओपन हुआ है ना उतने से क्लोज होना चाहिए। अब देखो अलॉटमेंट यहाँ पे आपने बीस हजार रुपए से डेबिट किया था, इन केस आपने एरियर अकाउंट ओपन नहीं करा और यहां माइनस करके लिखा कि बीस हजार में से दो सौ नहीं मिले तो उन्नीस आठ सौ यहां, उन्नीस आठ सौ यहां। उस सिनेरियो में आपके अलॉटमेंट में डेबिट बीस हजार हुए लेकिन क्रेडिट नाइनटीन एट हंड्रेड हुए, तो आपको दो सौ और क्रेडिट करना पड़ेगा ना। तो फॉरफीचर के टाइम पे हम दो सौ और क्रेडिट कर देते हैं तो वो ट्वेंटी थाउजेंड पूरा हो जाता है। बट हम लोगों ने अगर शुरू में ही calls in arrears account open कर लिया यहाँ पे, तो हमारा अलॉटमेंट ऑलरेडी ट्वेंटी डेबिट और ट्वेंटी क्रेडिट हो चुका है। आप दोबारा नहीं क्रेडिट करोगे यहाँ पे, बात समझे? सिर्फ कॉल्स इन एरियर्स को जो डेबिट किया था उसको क्रेडिट करना है। ओके चलो फर्स्ट कॉल मांगते हैं। अब एक और इंपॉर्टेंट बात बेटा जी, जब आप फर्स्ट कॉल मांगोगे तो फर्स्ट कॉल आप सभी शेयर्स पे पूरे दस हजार पे नहीं मांगोगे। दस हजार में से हंड्रेड शेयर्स तो फॉरफिट हो चुके हैं, तो उनसे तो पैसा मांग नहीं सकते आप। तो क्या बनेगी? Share first call account debit, share first call account debit to share capital, share first call account debit to share capital, bank account debit, bank account debit, फिर से पैसा नहीं मिला उसको हम क्या लिखेंगे? Calls in arrears account debit to share first call. ठीक है, शेयर फर्स्ट कॉल अब कितने से डेबिट होगा बच्चे? टोटल नंबर ऑफ शेयर्स दस हजार थे, दस हजार में से हंड्रेड शेयर्स फॉरफिट हो गए, तो अब बेसिकली क्या बनेगा, नाइन थाउजेंड नाइन हंड्रेड शेयर्स बचेंगे। नाइन थाउजेंड नाइन हंड्रेड इंटू थ्री, या ये होने वाला है आपके पास टोटल। तो अब क्या बन जाएगा, नाइनटीन नाइन हंड्रेड इंटू थ्री, तो ट्वेंटी नाइन थाउजेंड सेवन हंड्रेड आपके पास यहाँ पे आ जाएगा। ट्वेंटी नाइन थाउजेंड seven hundred, twenty nine thousand seven hundred, ठीक है जी। अब शेयर फर्स्ट कॉल वही हम तो पूरा क्लोज कर रहे हैं क्योंकि हम लोग एरियर के लिए कॉल्स इन एरियर्स अकाउंट ओपन कर रहे हैं। इस बार एरियर कितना हुआ है? एरियर हुआ है 150 शेयर्स पे थ्री रुपीज, 150 शेयर्स पे थ्री रुपीज, तो 450 का एरियर हो गया। तो 29,700 माइनस 450, तो ये हो गया 29250, ये आपको रिसीव हो जाएगा। 29250 आपको रिसीव हो जाएगा, ठीक है। अब करना क्या है सर, इसके बाद ये वाले शेयर्स भी फॉरफिट कर देने हैं, ये शेयर्स भी फॉरफिट कर देने हैं। तो फॉरफीचर के लिए क्या एंट्री होगी? Share capital account debit, share capital account debit to calls in arrears. हम कॉल्स इन एरियर्स यूज करेंगे क्योंकि हमने कॉल्स इन एरियर्स ओपन करा है, to share forfeiture. Number of share forfeited है हमारे पास 150, कॉल्ड अप है अभी तक 6। सर कॉल्ड अप 6 कैसे हुआ? देखो एक रुपया, दो और तीन, तीन दो पांच और एक छः, सही हो गया। कॉल्ड अप हो गया हमारे पास 6, तो 150 इंटू 6 900, एरियर है ये 450 और ये बैलेंस में एज ऑलवेज, ये आपने बैलेंस में निकालना है। एरियर्स क्या होता है, जो पैसा नहीं मिला है ना, वो यहाँ पे ये था, जितना ऊपर डेबिट हुआ उतना ही नीचे क्रेडिट कर दो, सिंपल। ये यही ये कॉल्स एरियर यहाँ आ गया। अब सर ये भी फॉरफिट हो गए, डन हो गया। अब लास्ट में हम बस फाइनल कॉल मांगने वाले हैं। फाइनल कॉल पे भी मोहन ने पैसा नहीं दिया, फाइनल कॉल 4 रुपए की है, तो चलो शुरू करते हैं। इससे पहले 9900 पे हुआ था ना, तो फाइनल कॉल की क्या एंट्री बनेगी, इधर लिख देता हूं, share second and final call debit to share capital. Sir final call कितने शेयर्स में मांगेंगे? देखो टोटल हमारे पास 10,000 शेयर्स थे, जिसमें से 100 हमने पहले हटा दिए, 150 अब हटा दिए, तो 10,000 माइनस 100 माइनस 150 कितना बैठ जाएगा? 10,000 माइनस 100 माइनस 150, 9750 शेयर्स आ गए अब आपके पास। तो यहाँ पे जो आपके शेयर्स बचे वो बचे 9750, इस पे 9750 पे 4 रुपए, क्योंकि फाइनल कॉल 4 रुपीस का था। 39,000 आपको टोटल रुपीस चाहिए, 39,000 आप टोटल रुपीस कॉल कर रहे हो, ठीक है, परफेक्ट हो गया। चलो जी, अब पैसा इस पे भी सारा नहीं मिला, बैंक डेबिट, यहाँ पे भी एक शेयर होल्डर है जिसके पास 50 शेयर्स हैं, वो पैसा नहीं दे पाया।
तो ये तो पूरा थर्टी नाइन थाउजेंड, इनके पास फिफ्टी शेयर्स हैं तो फिफ्टी पे फोर, दो सौ रुपये नहीं आए, तो थर्टी एट एट हंड्रेड हमारे पास आ जाएंगे। This is our arrear. ठीक हो गया, परफेक्ट हो गया। चलो अब क्या करना है सर, इसको भी फॉरफिट कर देना है। इसको फॉरफिट करने की entry share capital account debit to calls in arrears, जो आपके एरियर वाला अमाउंट था ये, and to share forfeiture. Share capital में कितना आएगा, number of share forfeited fifty into called up, called up पूरा दस हो चुका है, पूरा दस हो चुका है बेटा। Fifty into ten five hundred, calls in arrears two hundred, तो रिसीव कितना हो चुका है थ्री हंड्रेड। सही हो गया, परफेक्ट हो गया। यही वाला कॉल एरियर जो ऊपर डेबिट हुआ यही नीचे क्रेडिट हो गया। यही बेसिकली इस क्वेश्चन के थ्रू मैं आपको सिखाना चाहता था कि या तो आप calls in arrears account open ही मत करो, आप सिर्फ बैलेंस में दिखाओ, बट इन केस आपने ओपन करा है तो उस सिनेरियो में फिर इस तरीके से क्वेश्चंस होते हैं। अच्छा, अब क्या करा गया है, इन सभी शेयर्स को री इशू करा गया है। इन सभी शेयर्स को क्वेश्चन में लिखा था साफ साफ कि ये सभी शेयर्स री इशू हो गए हैं। चेक करते हैं, आ, देखो लिखा हुआ है all the forfeited shares were reissued at rupees nine per share fully paid up. बेटा फुली पेड का मतलब होता है कितने वाला, पेड अप मतलब कितने वाला, फुली पेड अप मतलब दस वाला, दस वाला कितने में, नौ में, समझ रहे हो। पेड अप शब्द आते ही समझ जाना कि कितने वाला शेयर है। फुली पेड अप फॉर नाइन का मतलब दस वाला नौ में, इलेवन पेड अप फॉर नाइन का मतलब ग्यारह वाला नौ में, टेन पेड अप फॉर नाइन का मतलब दस वाला नौ में, एट पेड अप फॉर नाइन का मतलब आठ वाला नौ में। तो पेड अप मीन्स कितने वाला, ये याद रखना। नौ रुपए में इशू करे गए हैं सभी शेयर्स। ठीक है जी, चेक कर देते हैं। अब इनको हमने री इशू करा है दस वाला नौ में। अगर दस वाला नौ में री इशू करा है बेटा तो डिस्काउंट पे हो गया। डिस्काउंट पे री इशू की क्या एंट्री होती है, bank account debit, share forfeiture debit to share capital, bank account debit, share forfeiture account debit to share capital. ठीक है, अब यहां पे बच्चों अगर हम बात करें तो मेरे पास जो टोटल नंबर ऑफ शेयर्स हैं जो री इशू हो रहे हैं वो हैं हंड्रेड, वन फिफ्टी और फिफ्टी, थ्री हंड्रेड शेयर्स। तो तीन सौ शेयर्स दस रुपए के, तीन सौ शेयर पे एक रुपए का हमने यहाँ पे डिस्काउंट दिया है और तीन सौ पे नौ हमें मिलेंगे। ठीक है, तो तीन सौ पे दस, तीन हजार, डिस्काउंट के लिए डिस्काउंट वर्ड नहीं लिखते बच्चे, शेयर फॉरफीचर लिखते हैं। मैंने आपको फॉरफीचर रीइशू वाले एंट्रीज में समझाया है। 300 रिसीव हो जाएंगे 2700। इसका मतलब इन सबको जब रीइशू करा तो 300 रुपीज का नुकसान हुआ। तो इन सभी शेयर्स पे प्रॉफिट कितना हुआ हुआ था? प्रॉफिट क्या होता है बच्चे? प्रॉफिट होता है कि जो आपको पैसा मिल गया था। जैसे जब हमने ये काम करा था, जब हमने इनको फॉरफिट करा था, तो पहले 100 शेयर पे तो 100 रुपए का फायदा हुआ था, पहले 100 शेयर पे 100 का फायदा हुआ था, 150 शेयर पे 450 का फायदा हुआ था। 100 शेयर पे शेयर्स और प्रॉफिट, 100 शेयर पे 100 रुपए का प्रॉफिट हुआ था, अगले वाले 150 शेयर पे 450 का प्रॉफिट हुआ था, और लास्ट वाले 50 शेयर पे 300 का प्रॉफिट हुआ था। शेयर फॉरफीचर में ही तो वो पैसा आता है ना जो प्रॉफिट होता है, 300 का, 50 शेयर पे 300 का प्रॉफिट हुआ था। इसका मतलब अगर हम बात करें ना बेटा जी, तो टोटल जो हमारे नंबर ऑफ शेयर्स हैं, टोटल नंबर ऑफ शेयर्स ध्यान से देखना, जो हमारे टोटल नंबर ऑफ शेयर्स 300 हैं, इन पे 300, 400, 450, 850 रुपए का प्रॉफिट हुआ है। 300 शेयर्स पे 850 का प्रॉफिट हुआ है। 850 में से 300 का नुकसान हो गया, क्योंकि री इशू करे तो 300 का लॉस हुआ ना, तो 850 में से अगर 300 का नुकसान हो गया तो हमारे पास 550 बचा, जो हम कहां ट्रांसफर करने वाले हैं, कैपिटल रिजर्व में। लास्ट में हम ट्रांसफर कर देते हैं कैपिटल रिजर्व में। उसकी एंट्री बनेगी share forfeiture account debit to capital reserve, 850 minus 300, 550। Share forfeiture account debit to capital reserve, 550 आप ट्रांसफर कर दोगे। दिस इज हाउ आपका पूरा क्वेश्चन हो जाता है। इसको आप ध्यान से देख लो एक बार किस तरीके से क्वेश्चन हुआ है। एक ही जगह करने की कोशिश करता हूँ। स्क्रीनशॉट लेना है स्क्रीनशॉट ले लो और क्वेश्चन को कर लो कंप्लीट। इसके बाद हम लोग फिर प्रो राटा वाला क्वेश्चन देखते हैं। अब चलते हैं हम लोग प्रो राटा वाले क्वेश्चंस की तरफ। तो इसे हटाते हैं हम्म, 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 हम्म। और प्रो राटा वाले सवाल पे चलते हैं कि किस तरीके से क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। देखो शानदार सवाल। X Limited issued uh, 60,000 shares of 10 each at a premium of 20%. आओ जी, X Limited ने इशू करे हैं 60,000 शेयर 10 का एक 20% के प्रीमियम पे। ओके, सिक्सटी थाउजेंड शेयर्स हैं, दस रुपए का एक है, ट्वेंटी परसेंट का प्रीमियम है, it means ten plus two, ठीक है। पेबल कैसे कैसे है, थोड़ा सा हमें देखना पड़ेगा पहले चीजें कि पेबल कैसे कैसे है sir. Payable as follows, application पे फाइव इंक्लूडिंग प्रीमियम, पांच रुपए इंक्लूडिंग प्रीमियम, फिर तीन, फिर चार। पांच रुपए इंक्लूडिंग प्रीमियम का क्या मतलब हुआ सर? टोटल पांच आएंगे इंक्लूडिंग प्रीमियम, यानी ऐसे हो गया। पांच रुपए इंक्लूडिंग प्रीमियम का मतलब समझे कि टोटल फाइव रुपीज मिलेंगे जिसमें दो प्रीमियम के होंगे, तो थ्री प्लस टू हो गया, फिर तीन, फिर चार, तो टोटल दस रुपए हो गए ना, टेन प्लस टू, ये आपको पता होना चाहिए। फाइव इंक्लूडिंग प्रीमियम ऐसे दिखाते, दिखाते हैं हम लोग। डन, ओके सर। अब एप्लीकेशन कितने के लिए आया, ये सबसे बड़ी बात है हमारे पास इस क्वेश्चन में। The company received applications for 75,000 shares. हो गया ओवर सब्सक्रिप्शन। जब भी ओवर सब्सक्रिप्शन होना वहां प्रोराटा की जरूरत पड़ेगी। देखो 75,000 शेयर्स के लिए कंपनी के पास एप्लीकेशन आ गया और कंपनी के पास मात्र 60,000 शेयर हैं। कंपनी के पास शेयर्स कितने हैं? सिर्फ 60,000। और एप्लीकेशन कितने के लिए आ गया? 75,000 शेयर्स के लिए। आप ये मान लो कि हमारे पास 75,000 लोगों ने कहा कि हमें शेयर चाहिए, लेकिन टोटल शेयर है सिर्फ 60, तो 60,000 ही दे सकते हो आप मैक्सिमम। अब कंपनी ने कैसे दिए? कंपनी ने बोला, कंपनी ने बनाई कैटेगरीज। क्या कैटेगरी बनाई? सबसे पहले list one, list two, list three. Applicants for 40,000 shares were allotted in full. चालीस हजार वालों को फुल, 40,000 शेयर्स वालों को फुल। इसका क्या मतलब है कि एक कैटेगरी बनाई, चालीस हजार शेयर जिसने मांगे उसको पूरे चालीस हजार शेयर दे दिए। सपोज कर लो इसका नाम चिंटू है, हमारा चिंटू ऐसे ही लकी रहता है, इसने चालीस हजार शेयर मांगे, इसको चालीस पूरे मिल गए, इसने सबसे पहले मांगे होंगे, ठीक है। फिर कैटेगरी टू बनाई, कैटेगरी टू में क्या हुआ सर? नोट पे तो हम हैं ही। कैटेगरी टू में क्या हुआ? 25,000 शेयर्स वर अलॉटेड 20,000 शेयर्स, पच्चीस हजार वालों को बीस हजार। एज्यूम कर लो कि चिंटी है, इसने पच्चीस हजार शेयर मांगे लेकिन इसको कंपनी ने सिर्फ बीस हजार शेयर दिए। ये चिंटी है, एज्यूम करो कि चिंटी मांग रही थी 25,000, इसको सिर्फ 20 दिए। ऐसा हो सकता है? कंपनी बोल रही है, है ही नहीं भाई, मेरे पास टोटल 60,000 शेयर्स थे, मैंने 40 चिंटू को दे दिए तो 20 तो बचे। लेकिन सर अभी तो तीसरी कैटेगरी भी रह गई, उनको क्या देंगे? तीसरी कैटेगरी कौन सी रहेगी? देखो टोटल 75 के लिए एप्लीकेशन आया था, पहले वाले ने 40,000 मांगे थे, दूसरे वाले ने 25 मांगे थे, अभी तो 65 ही हुए। इसका मतलब एक थर्ड कैटेगरी भी है जिसने 10,000 शेयर मांगे होंगे, बट हमारे पास तो शेयर बचे ही नहीं है। शेयर तो पहली दो कैटेगरी में ही खत्म हो गए, 60,000 शेयर्स थे, 60,000 शेयर्स हमने दे दिए। इट मीन्स यहाँ पे थर्ड कैटेगरी वाले को कोई भी शेयर अलॉट नहीं हुआ है। इट मीन्स यहाँ पे बेटा जो स्ट्रक्चर है ये तो हो गया हमारे पास दस हजार और ये हो गया निल, इसको कुछ भी अलॉट नहीं हुआ है, दिस इज निल। यहाँ पे एक भी शेयर इस चिंटू को वापस जाना पड़ेगा बेचारे को रो के कि ओहो हमें कुछ भी एक भी शेयर नहीं मिला। समझे? इस तरीके से प्रोराटा होता है कि सबसे पहले जो चालीस हजार वाले हैं उनको चालीस हजार, उसके बाद जो पच्चीस वाले हैं उनको बीस, उसके बाद जो दस वाले हैं उनको कुछ नहीं, क्योंकि शेयर्स ही खत्म हो गए थे। अभी भी ट्विस्ट आएगा इसमें, वो ट्विस्ट किस चीज का आता है? एरियर का। देखता हूं क्या कुछ एरियर है। A shareholder to whom 200 shares were allotted under list 1 paid full amount on shares with allotment. एक शेयर होल्डर जो कैटेगरी 1 में था, कैटेगरी 1 कौन सी है? ये वाली, चालीस हजार शेयर्स वालों को चालीस हजार ही मिले थे, और इसके पास कितने शेयर्स थे? 200 शेयर्स इसको मिले थे, तो यानी इसने 200 के लिए ही अप्लाई करा होगा। तीन कैटेगरी है ना बच्चे, तो हर कैटेगरी में आपको पता लगाना है कि अप्लाइड कितने और अलॉटेड कितने हैं। जैसे पहले जो चिंटू है इसके पास 200 शेयर्स हैं और ये कैटेगरी 1 में था, कैटेगरी 1 में तो फुल सब्सक्रिप्शन हुआ है ना, है ना, तो 200 इसके पास है तो इसने 200 ही मांगे होंगे, राइट। इसने अलॉटमेंट पे सारा पैसा दे दिया। अलॉटमेंट पे सारा पैसा दे दिया का क्या मतलब है सर? इसका मतलब है कि हमारे पास एक ये चिंटू है, इसका नाम मैं एक्स मान लेता हूं, इसके पास 200 शेयर्स हैं, अलॉट हुए हैं, इसने ये फर्स्ट कैटेगरी में था तो अप्लाई भी इसने 200 ही करे होंगे। फर्स्ट कैटेगरी में तो सबको पूरे मिले ना, 40,000 को 40,000। इसने एप्लीकेशन दिया, अलॉटमेंट दिया और अलॉटमेंट पे ही फर्स्ट कॉल भी दे दिया, ये लिखा हुआ है, इसने अलॉटमेंट पे ही फर्स्ट कॉल भी दे दिया। उसके बाद क्या है सर, और क्या सिस्टम है हमारे पास नेक्स्ट क्या है? ये तो हो गया। Another shareholder holding 600 shares failed to pay the amount due on call. एक और शेयर होल्डर है इसी कैटेगरी में जिसके पास 600 शेयर्स हैं, इसने कॉल नहीं दिया और इसके शेयर फॉरफिट कर दिए गए। एक और शेयर होल्डर है इसी कैटेगरी में वाई, इसके पास 600 शेयर्स हैं, इसने एप्लीकेशन दिया, अलॉटमेंट दिया, कॉल नहीं दिया और इसके शेयर यहीं पे फॉरफिट कर दिए गए। ठीक है जी, परफेक्ट हो गया, इसके शेयर फॉरफिट हो गए। उसके बाद क्या है सर, उसके बाद क्या लिखा हुआ है? His shares were forfeited and 500 of these shares were reissued. Reissued चलो बाद में करेंगे, रीइशू का कोई बहुत बड़ा मसला नहीं है, हम पहले यहां तक पहुंचने की कोशिश करते हैं। देखो ये क्वेश्चन की फ्रेमिंग है। इंपॉर्टेंट बात क्या है कि प्रोराटा कैसे करना है। दूसरी बात बच्चे, जब भी एरियर या एडवांस हो तो आपको पता होना चाहिए कि जो शेयर होल्डर है उसने कितने अप्लाई करे हैं और कितने उसको अलॉट हुए हैं। इस पे बेस्ड मैं आपको भी क्वेश्चंस कराऊंगा तो आपको ज्यादा क्लैरिटी आएगी। फिलहाल ये वाला क्वेश्चन ध्यान से समझो। सबसे पहले बच्चों हमें एप्लीकेशन मनी आता है, सबसे पहले एप्लीकेशन मनी रिसीव होता है, तो हम क्या लिखते हैं, bank account debit, bank account debit to share application account. हमें सबसे पहले एप्लीकेशन मिलता है, bank account debit to share application. दूसरा होता है share application account debit to share capital. और क्या हमारे पास एप्लीकेशन पे ही प्रीमियम भी था, तो टू सिक्योरिटी प्रीमियम वो भी लिखना है। सो, पहले तो ये चीज है, इसको पकड़ो कि क्या क्या करना है। एप्लीकेशन कितने शेयर्स पे आया? सर एप्लीकेशन तो 75,000 शेयर्स पे आया, ओवर सब्सक्रिप्शन है ना, एप्लीकेशन 75,000 शेयर्स पे आया, तो 75,000 पे हमें तीन और दो पांच रुपए आगे होंगे। कैलकुलेटर कहाँ है हमारा, जरूरत पड़ेगी हमें आपकी। तो 75,000 पे हमें पांच रुपए आए हैं, 75,000 शेयर्स पे पांच, 75,000 इंटू फाइव, थ्री लाख सेवेंटी फाइव थाउजेंड हमें टोटल रिसीव हो जाएगा। 375 हमें टोटल रिसीव हो जाएगा, ठीक है। अब एप्लीकेशन जितना क्रेडिट करा उतना ही डेबिट भी करोगे, तो यही 375 यहाँ पे डेबिट भी हो जाएगा। इंपॉर्टेंट बात सर, कैपिटल में कितना लिखते हैं? कैपिटल में बेटा जी वो लिखते हैं, कैपिटल में वो लिखते हैं जो एक्चुअल में आपको चाहिए था पैसा। कैपिटल में क्या लिखना है? जो एक्चुअल में पैसा चाहिए था। एक्चुअल, एक्चुअल कितने शेयर थे? 60,000। कैपिटल कितने का था? 3 रुपीस का। तो यहां पे एक्चुअल में मुझे 60,000 पे 3 रुपए चाहिए थे, यानी मुझे तो 1,80,000 चाहिए थे। प्रीमियम पे मुझे एक्चुअल में कितना चाहिए था? 60,000 पे ही 2, यानी मुझे 120 चाहिए थे। इट मीन्स मुझे टोटल में तो 3 लाख ही चाहिए थे, लेकिन मेरे पास कितने पैसा आया है? 375। ऑब्वियस सी बात है, है ना। आपको टोटल रिसीव हुआ 375, जबकि एक्चुअल में सिर्फ 3 लाख चाहिए था। तो 75,000 सर एक्स्ट्रा कैसे पता लगा जो आया? बेटा देखो 15,000 शेयर एक्स्ट्रा हुए या नहीं हुए? 15,000 पे 5, 75 बैठता है या नहीं बैठता है? बैठ गया। अब यहां पे देखो, इस चिंटू का सारा पैसा वापस कर दिया, इसको कुछ नहीं दिया, 10,000 वालों को कुछ नहीं दिया, एक भी शेयर नहीं दिया। जिसको एक भी शेयर नहीं दिया जाता उसका पैसा वापस हो जाता है, रिफंड हो जाता है। तो जब पैसा आता है तो बैंक डेबिट होगा, जब रिफंड होगा ना बेटा तो बैंक को क्रेडिट करना है, ठीक है। जब रिफंड होगा तो बैंक को क्रेडिट करना है। ये बैंक क्या है? ये रिफंड है। ये ब्रैकेट वहां आपको लिखना नहीं है, ये मैं लिख रहा हूं ताकि आपको याद रहे। रिफंड कितने शेयर्स पे हुआ? 10,000 शेयर्स पे। 10,000 पे इसके पूरे 5 रुपए वापस कर दिए, 3 और 2 5, 50,000 इसके वापस कर दिए। सर अभी भी एक्स्ट्रा पैसा बच रहा है, बिल्कुल बचेगा एक्स्ट्रा पैसा। सर एक्स्ट्रा पैसा कौन सी कैटेगरी का बचेगा? देखो इस कैटेगरी का तो पैसा वापस कर दिया, ये तो हो गया सॉर्टेड।
सॉर्टेड का मतलब पैसा वापस कर दिया। इसने जितने मांगे इसको उतने ही शेयर्स मिले थे कैटेगरी वन, तो ये भी सॉर्टेड है क्योंकि इसका कोई भी एक्स्ट्रा पैसा होगा ही नहीं। अब बची कैटेगरी बी, सेकंड वाली कैटेगरी, इसका पैसा एक्स्ट्रा है बेटा। आप ये मानो कि ये सभी शेयर आपने मांगे हैं, पच्चीस हजार शेयर के लिए आपने अप्लाई करा था, लेकिन कंपनी ने आपको सिर्फ बीस हजार दिए, तो पांच हजार शेयर पे आपने एक्स्ट्रा पैसा भेज दिया होगा ना, क्योंकि आपने बोला मुझे पच्चीस हजार शेयर चाहिए भाई, पच्चीस हजार पे मैं पांच रुपए के लिए अप्लाई कर रहा हूं, पच्चीस हजार इंटू पांच है ना। देखो आपने कहा होगा I want twenty five thousand shares, company ने बोला ठीक है एप्लीकेशन भेज दो, एप्लीकेशन है पांच रुपए का, तो आपने भेज दिए one lakh twenty five thousand. Company के पास शेयर्स पड़ गए शॉर्ट, कितने शॉर्ट पड़ गए, कंपनी ने आपको दिए सिर्फ बीस हजार, तो बीस हजार पे पांच, वन लाख, तो कितना पैसा एक्स्ट्रा हो गया बच्चे, ये पच्चीस हजार एक्स्ट्रा हुआ या नहीं हुआ सेकंड कैटेगरी में से, ये एक्स्ट्रा है। अब सर क्या कंपनी ये वाला पैसा भी वापस करेगी? नहीं करती बच्चों। कंपनी क्या बोलती है, सिस्टम को समझो, कंपनी बोलती है आप हमारे शेयर होल्डर तो हो ही गए हो, हमने आपको बीस हजार शेयर तो दे ही दिए हैं, अभी तो हमने आपसे सिर्फ एप्लीकेशन मांगा है, हमने अभी आपसे अलॉटमेंट भी लेना है, हमने अभी आपसे फाइनल कॉल भी लेना है, आपसे अभी हमें और पैसा लेना है, तो वहां पे ये पैसा एडजस्ट कर देंगे, वहां आप इतने पैसे कम दे देना। आपने अभी ट्वेंटी फाइव थाउजेंड एक्स्ट्रा ही तो दिए हैं, ये ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज हम मान रहे हैं कि आपके हैं और आप ही के रहेंगे। हम आपसे जब अलॉटमेंट मांगेंगे, भाई आपको बीस हजार शेयर तो दी दिए, तो बीस हजार पे तीन रुपए का allotment, twenty into three, sixty thousand अभी आपसे लेने हैं ना, अगले महीने जब अलॉटमेंट मांगेंगे तो उसमें ट्वेंटी फाइव मत देना, आपके एक्स्ट्रा आए तो हुए हैं हमारे पास आ गए, माइनस करके दे देना। कई बार ऐसा हो जाता है ना कि आप एक्स्ट्रा पैसा लेके जाते हो, सामने वाले के पास खुले पैसे नहीं होते, तो वो बोलता है यार अगली बार एडजस्ट कर लियो। ये वही बात है, क्योंकि ये आपका शेयर होल्डर बना है तो इसका पैसा हम अगली बार एडजस्ट करेंगे। सर एडजस्ट करने के लिए क्या करेंगे, हम इस एक्स्ट्रा पैसे को ट्रांसफर कर देंगे अभी से ही अलॉटमेंट पे, टू शेयर अलॉटमेंट। हम इस एक्स्ट्रा पैसे को ट्रांसफर कर रहे हैं अलॉटमेंट पे ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। अब चेक करो, देखो एंट्री पूरी कंप्लीट हो गई। एप्लीकेशन डेबिट हुआ वही थ्री सेवेंटी फाइव से। कैपिटल में हमेशा बच्चे क्या भरना है, जितना आपको एक्चुअली में कैपिटल में पैसा चाहिए था, सिक्सटी थाउजेंड पे थ्री रुपीज। प्रीमियम में क्या भरना है, जितना आपको एक्चुअली में प्रीमियम चाहिए था, सिक्सटी थाउजेंड पे टू रुपीज। बैंक में वो लिखना है जिसका पैसा वापस गया है, वापस गया है इसका दस हजार पे पूरे पांच रुपए वापस कर देना विद प्रीमियम, ठीक है, फिफ्टी थाउजेंड। और जो एक्स्ट्रा बचा वो इस कैटेगरी का था। ऑल्दो अगर मैं इसको नहीं भी आपको समझाता तो भी चलता, बट I want आपके माइंड में क्लैरिटी होनी चाहिए एक एक अमाउंट की कि कहां से आया है। तो यहां पे इस चिंटी ने पच्चीस हजार शेयर के लिए अप्लाई करा था, पच्चीस हजार इंटू पांच, वन ट्वेंटी फाइव। कंपनी ने इसको बस ट्वेंटी थाउजेंड शेयर्स दिए, वन लाख, तो कंपनी के पास इसके ट्वेंटी फाइव थाउजेंड एक्स्ट्रा हो गए, जो कंपनी बोल रही है हम आपके अलॉटमेंट पे एडजस्ट कर देंगे। अब आप इस वीडियो को एक बार यहाँ पे पॉज करके ना पूरा अच्छे से रीड करो कि मैंने क्या-क्या चीजें कैसे कैसे बताई हैं और माइंड में सेट करने की कोशिश करो, ठीक है।
अब चलते हैं अलॉटमेंट पे। एक बात और मैं आप लोग को बोलूंगा कि जब भी हम प्रोराटा वाला क्वेश्चन करते हैं तो पहला क्वेश्चन पहाड़ लगता है, बहुत ही मुश्किल, बट जैसे जैसे आप आगे बढ़ोगे ना वैसे वैसे ईजी होता चला जाएगा। तो पेशेंस लूज मत करना। मैक्सिमम नंबर ऑफ स्टूडेंट्स अपना पेशेंस लूज कर देते हैं और वो छोड़ते हैं ऐसे सवालों को। छोड़ना नहीं है, कुछ मुश्किल नहीं है जीवन में, हर चीज आसान है। जिसने कोशिश ही नहीं करी वो हारता है। प्रयास करो, हर चीज अचीवेबल है, एवरीथिंग इज अचीवेबल। भाई क्वेश्चन बनाया भी तो किसी इंसान नहीं है, वही इंसान वही बच्चे हर साल सॉल्व करते हैं, आप भी करोगे। तो टेंशन मत लो, प्रैक्टिस करो, धीरे धीरे प्रैक्टिस करोगे परफेक्ट हो जाओगे। मुझे भी नहीं आते थे यार, सीख गया ना धीरे धीरे, अब आपको सिखा रहा हूं, कल आप सिखाओगे दूसरों को। चलो अलॉटमेंट मांगे, अलॉटमेंट लेना है अब हमें, ठीक है। ये एंट्री बहुत इंपॉर्टेंट थी। अब सर एक्स्ट्रा सब एडजस्ट हो चुका है, अब हमारे शेयर होल्डर कौन है, बस साठ हजार शेयर्स हैं, अब सब इस पे होगा साठ हजार पे, ठीक है। चलो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम अलॉटमेंट मांगते हैं, तो हम बोलेंगे share allotment account debit, share allotment account debit to share capital, share allotment account debit to share capital. कितने शेयर्स पे मांगोगे? साठ हजार शेयर पे। साठ हजार पे पूरे तीन, साठ हजार पे पूरे तीन रुपए हम कॉल करेंगे। सिक्सटी थाउजेंड पे three, we were expecting one eighty, one lakh eighty thousand हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं, ठीक हो गया, ये हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं। इसके बाद क्या हुआ, ये हमें वन एट्टी का एक्सपेक्टेशन है। सर वन एट्टी में ये वाला पैसा तो पहले से आ चुका है, तो ये तो अब आएगा नहीं, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड क्योंकि पहले ही आ चुके हैं, तो ये तो अब नहीं आएंगे। इसका मतलब बैंक अकाउंट डेबिट, एरियर तो कोई नहीं है, एडवांस है। Bank account debit to share allotment. Share allotment बच्चों डेबिट कितना किया था आपने, ध्यान से देखो, आपने डेबिट किया था वन एट्टी और यहाँ पे ट्वेंटी फाइव ऑलरेडी क्रेडिट हो चुका है, ऑलरेडी क्रेडिट हो चुका है यानी ऑलरेडी पैसा आ चुका है। तो अब हम कितना एक्सपेक्ट कर रहे हैं, वन फिफ्टी फाइव, वन फिफ्टी फाइव हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं। बट टू आवर एडवांटेज एक शेयर होल्डर मिस्टर एक्स जिसके पास दो सौ शेयर्स हैं, इसने अपने चार रुपए भी पहले ही दे दिए। इसने बोला मेरे पास अभी पैसे हैं, कल हो ना हो आप अभी पैसे पकड़ो, तो इसने ये पैसा अभी दे दिया। इसको हम बोलते हैं to calls in advance. Calls in advance credit होता है, मैं आपको सिखा चुका हूं। चिंटू के पास दो सौ शेयर थे, इस पे अपना फाइनल कॉल दो सौ पे चार वाला आठ सौ रुपए इसने अभी दे दिए, तो टोटल हो गया one double five eight double zero. ये आपको रिसीव होगा अलॉटमेंट पे। हुआ ना देखो मस्ती में, अब अलॉटमेंट डेबिट करा था वन एटी, बट ऑलरेडी यहाँ पे ट्वेंटी फाइव क्रेडिट हो चुका था, तो अभी बाद में कितना क्रेडिट हुआ वन फिफ्टी फाइव, क्योंकि जितना अकाउंट ओपन करना है उतना ही क्लोज करना है, ये बेसिक फंडामेंटल है, दिमाग में रखना हर अकाउंट, ठीक है। ओके जी, अब सर ये एडवांस जो है इसका क्या होगा बेटा, ये अगले कॉल पे एडजस्ट होगा, समझ रहे हो, अगले कॉल पे ये चिंटू पैसे नहीं देगा। ओके हो गया, चलो अब फाइनल कॉल मांगनी है बस। शानदार चल रहा है अभी तक सवाल, बिल्कुल भी पेशेंस लूज नहीं करना, कंसंट्रेशन बना के रखनी है। आइए, share first call debit, Share first call debit to share capital. Share first call हम कितने शेयर्स पे मांगेंगे? पूरे साठ हजार पे। साठ हजार शेयर पे चार रुपए, sixty thousand into four, two lakh forty thousand, two lakh forty thousand, two forty, two forty. अब जब रिसीव होगा सर तो एक तो एरियर है, ये पैसा नहीं मिला, एक पहले से दे चुका है वो भी एडजस्ट करना है, बाकी हमारा काम हो गया है। बैंक अकाउंट डेबिट, एक चिंटू ने पैसा नहीं दिया उसको हम बोलते हैं कॉल इन एरियर, उसका नाम वाई है। एक चिंटू पहले से पैसा दे चुका है जिसका नाम एक्स है, ये भी डेबिट होगा। अब एडवांस का नियम क्या है? क्रेडिट होता है और अपनी रिस्पेक्टिव कॉल पे वापस से डेबिट होता है। To share first call, first and final call, in fact first and final call बच्चे 240 है तो यहां भी 240। एडवांस कितना आ चुका था? 800। एरियर हुआ है 600 शेयर पे चार रुपए, if I am not wrong. 600 shares पे ये 4 रुपीज, यस 600 पे 4 रुपीज, कितना हो गया? 2400। तो बेसिकली मुझे रिसीव कितना होगा यहाँ पे टोटल? हमें रिसीव होगा two lakh forty thousand minus आठ सौ माइनस चौबीस सौ, हमें रिसीव होगा दो छत्तीस आठ सौ, two three six eight double zero, ये हमें रिसीव होगा। देखो ये चीज़ें वही हैं कॉमन जो आप करते आए हो। तो प्रो राटा का सर कहाँ पे इंपैक्ट आया था? पहली एंट्री में, वो आपने एक बार ध्यान से करी तो फर्दर क्वेश्चन तुम्हारा बहुत इजीली बहुत परफेक्शन के साथ हो जाएगा। दैट वाज इंपॉर्टेंट, ठीक है। फर्स्ट कॉल का काम डन हो गया, ये भी डन हो गया। अब सर हमें ये वाले शेयर्स जिस पे एरियर हुआ है ये फॉरफिट भी करने हैं, उसके बाद री इशू भी करने हैं। तो पिक्चर अभी बाकी है मेरे दोस्त, आ जाओ फॉरफिट करते हैं। कैसे करते हैं सर हम फॉरफिट? थोड़ा इधर करते हैं, मज़ा सा आ जाएगा, है ना। फॉरफिट करते हैं share capital account debit, premium ये दे चुका है तो हम प्रीमियम भूल जाएंगे। जब भी प्रीमियम मिल जाता है तो हम प्रीमियम की बात ही नहीं करते फॉरफीचर की एंट्री में। Share capital debit to calls in arrears. Calls in arrears क्यों लिख रहा हूं? क्योंकि मैंने कॉल्स इन एरियर नीचे भी ओपन करा है। To share forfeiture, number of shares forfeited 600, called up पूरा 10। मैंने आपको बड़ा बड़ा नोट लिखाया था, called up never includes premium, called up never includes premium, called up never includes premium. 600 into 10 6000, arrear इस पे हुआ है 2400, रिसीव आपको हो गए 3600। ये जो प्रॉफिट है ये कितने शेयर्स पे है? प्रॉफिट ऑन 600 शेयर्स
छत्तीस सौ का प्रॉफिट है, ठीक है। अब री इशू कितने हुए हैं मुझे बस ये देखना है, क्या सारे री इशू हो गए? अगर सारे री इशू होते हैं तो मैं ये सारा प्रॉफिट यूज कर सकता हूं। कुछ कम री इशू होंगे बच्चों तो कम प्रॉफिट यूज करने को मिलेगा। ये ऐसी बात है कि सपोज आपके 600 में से आधे शेयर री इशू हुए अभी, जैसे सपोज आपके पास दो प्रॉपर्टी है, जब आपने दो प्रॉपर्टी खरीदी तो दोनों पे आपको फायदा हुआ। अब जब आप बेच रहे हो तो आपको एक बेच रहे हो तो आप दोनों का फायदा नहीं यूज कर सकते। एक पे जितना फायदा हुआ था उसी एक पे आप नुकसान झेल सकते हो। वही बात है कि भाई अगर 300 शेयर आधे शेयर रीइशू करूंगा तो आधे का प्रॉफिट यूज कर सकता हूं, सारे शेयर रीइशू कर दूंगा तो सारे का प्रॉफिट यूज कर सकता हूं। मैंने कितने रीइशू करे ये देखना है। क्या है जी, His shares were forfeited and 500 of these shares were reissued. सिर्फ 500 रीइशू हुए हैं। Fully paid for 11, fully paid for 11 का मतलब 10 वाला 11 में। फुली पेड फॉर 11 का क्या मतलब है? 10 वाला 11 में, ठीक है, बढ़िया बात है। 500 शेयर, 600 नहीं। इसमें से हमें चाहिए होगा प्रॉफिट ऑन 500 शेयर। एक्चुअल में हमने रीइशू 500 करे हैं तो मुझे प्रॉफिट भी 500 का ही चाहिए। तो प्रॉफिट ऑन 500 शेयर कैसे निकलता है बच्चे? प्रॉफिट ऑन 500 शेयर निकालने के लिए आपको पता होना चाहिए यहाँ पे कि क्या है हमारे पास, share forfeiture divided by forfeited shares, forfeited shares multiplied by reissued shares. सीधा सीधा सा सिस्टम है। शेयर फॉरफीचर 3600 डिवाइडेड बाय फॉरफिटेड शेयर 600, रीइशूड शेयर 500, तो हमारे पास 3000 रुपए यहाँ पे आ जाएंगे। प्रॉफिट कितना आ गया? 3000। अब जरा रीइशू करो, रीइशू प्रीमियम पे हो गए कोइंसिडेंटली, अच्छी बात हो गई। Bank account debit to share capital to security premium, ठीक है, 10 वाला 11 में हो गया, तो नंबर ऑफ शेयर्स 500, 500 इंटू दस पाँच हज़ार, पाँच सौ इंटू एक पाँच सौ, टोटल डबल फाइव डबल जीरो। अब सर ये जो 3000 का प्रॉफिट है इसको क्या करूं? इस प्रॉफिट को हम ट्रांसफर कर देते हैं कैपिटल रिजर्व में, क्योंकि इसमें से एक रुपया भी यूज नहीं हुआ। तो हम लिखेंगे share forfeiture account debit to capital reserve. हम इसको ट्रांसफर कर देंगे कैपिटल रिजर्व में पूरा 3000। सर अगर हम ये 3600 ट्रांसफर कर देते तो नंबर कट जाते? जी हाँ, 100% कट जाते, क्योंकि आपने अभी सारे शेयर रीइशू ही नहीं करे ना बेटा। बस मेन बात दिमाग में सेट रखना कि जितने शेयर फॉरफिट हुए हैं उनका प्रॉफिट नहीं चाहिए ट्रांसफर करने के लिए, जितने रीइशू हुए हैं उनका चाहिए। तो रीइशू का प्रॉफिट जरूरी है निकालना, इस पर्टिकुलर लाइन का ध्यान रखना, जितने रीइशू हुए हैं उतने शेयर्स का प्रॉफिट आपको चाहिए होगा।
तो ये था गाइस पूरा बड़ा क्वेश्चन जो प्रो राटा में होता है। मैं समझ सकता हूं कि आपको थोड़ा सा लगा होगा काफ़ी लेंदी है, काफ़ी टिपिकल है, बट ऐसा कुछ नहीं है। आप अपने दिमाग में ये बिल्कुल भी मत लाना। आप अगर इस वीडियो को दो बार, तीन बार, चार बार देखते हो तो आपको अपने आप ईजी लगने लगेगा और प्रैक्टिस आपकी होने लगेगी। आने वाले वीडियोस भी आपको बहुत मदद करेंगे फॉर फ्यूचर रीइशू को अच्छा करने में, स्ट्रॉन्ग करने में, क्योंकि ना सभी कॉन्सेप्ट्स आ गए इसके अंदर। ओवर सब्सक्रिप्शन भी आ गया, प्रीमियम भी आ गया, कॉल्स इन एरियर्स भी आ गया, कॉल्स इन एडवांस भी आ गया। तो ये एक ऐसा क्वेश्चन है जो एग्जाम से पहले आपको बहुत मदद करेगा सारे कॉन्सेप्ट्स रिवाइज करने में। तो this is an excellent question of, जिसको हम कॉम्प्रिहेंसिव बोलते हैं ना, दिस इज एक्चुअली कॉम्प्रिहेंसिव। कि कॉम्प्रिहेंसिव क्वेश्चन बोलना किसको चाहिए, इसी को बोलना चाहिए। सब कुछ इसमें आ जाता है, ईच एंड एवरीथिंग। तो बहुत ही शानदार सवाल है और मेरा काम यह है कि आपको इस तरीके के शानदार एज वेल एज जो बच्चों को थोड़े टिपिकल लगते हैं वो क्वेश्चंस कराना, और मैं करा के रहूंगा। इसमें कितना भी टाइम लग जाए, ये क्वेश्चन बहुत ध्यान से देख लेना। This is very important from your exams point of view, very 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 important. आओ चलो देखते हैं क्या लिखा है हमारे पास। लिखा है इस क्वेश्चन के अंदर, KS Limited invited applications for one lakh sixty thousand shares of rupees ten each at a premium of rupees six per share. ठीक है, एक लाख साठ हजार शेयर हैं, दस रुपए का एक है, छह रुपए के प्रीमियम पे इशू करे गए हैं। Amount was payable as follows. पैसा कैसे दिया है? फोर रुपीज पे एप्लीकेशन पे मिलेंगे, एक रुपए का प्रीमियम है इसमें, यानी थ्री प्लस वन। अलॉटमेंट पे छह रुपए मिलेंगे जिसमें तीन का प्रीमियम है, यानी थ्री प्लस थ्री। फर्स्ट और फाइनल कॉल पे बाकी बचा हुआ पैसा मिलेगा। दस में से देखो छह मिल चुके हैं तो चार, छह में से चार मिल चुके हैं तो दो। तो आपके पास इस तरीके से पैसा पूरा हो जाएगा एप्लीकेशन, अलॉटमेंट, फर्स्ट और फाइनल कॉल का। ठीक है, ये एप्लीकेशन आ गया, ये अलॉटमेंट आ गया, ये फर्स्ट और फाइनल कॉल आ गया। बच्चे सबसे पहले तो यहां तक आपको क्वेश्चन को पकड़ना है। डन। अब एप्लीकेशन कितने शेयर्स के लिए आया? तीन लाख बीस हजार शेयर के लिए, थ्री ट्वेंटी शेयर्स के लिए एप्लीकेशन आया। अब देखो बेटा, यही ध्यान से समझने वाली बात है कि आपने ऑफर करे हैं एक लाख साठ हजार शेयर। एज अ कंपनी सोचो, आप ये समझो कोई यूनिट बेच रहे हो, आपके पास वन लाख सिक्सटी थाउजेंड यूनिट्स हैं, उतने ही दे सकते हो ना कस्टमर को। कस्टमर मांग रहा है तीन लाख बीस हजार, तो कैसे दोगे? नहीं दे पाओगे, या कम दोगे या मना करोगे। तो आप इसको बोलोगे भैया थ्री ट्वेंटी तो नहीं, हम कितने दे सकते हैं? वन सिक्सटी दे सकते हैं। ओके जी, कैसे देंगे one sixty? Eighty thousand shares were rejected. Eighty thousand तो बिल्कुल रिजेक्ट कर दिए। रिजेक्ट करने का मतलब एट्टी थाउजेंड वाले कस्टमर को बोला कि भैया आपको हम कुछ नहीं दे पाएंगे, हम वी आर रियली सॉरी, हमारे पास सामान ही नहीं है और है भी नहीं एक्चुअल में। अच्छा जी, shares were allotted on pro rata basis to the remaining applicants. बाकी बचे हुए को प्रो राटा कर दिया गया। प्रो राटा का मतलब होता है प्रोपोर्शनेट। प्रोपोर्शनेट का क्या मतलब है सर? जैसे फॉर एग्जांपल मैं किसी कस्ट-, दुकान पे गया, मैंने बोला भैया मुझे चार ब्लू पेन चाहिए, उसने कहा चार तो नहीं है, दो दे पाऊंगा, अभी दो ही हैं।
तो ये वो क्या कर रहा है बेसिकली, वो प्रोपोर्शनेटली मुझे चीज दे रहा है, चार की जगह दो दे रहा है ना, दिस इज प्रो राटा। ये कुछ भी नहीं है, यही तो प्रो राटा है। या वो मुझे बोलेगा कि चार नहीं है एक ही है, या चार नहीं है तीन है, यही तो प्रो राटा है। ऐसे ही ये काम होता है, समझे? इसी को हम प्रो राटा बोलते हैं। तो यहाँ पे क्या होगा, देखो 320 में से 80 अगर मैं हटा दूं तो हमारे पास कितने बचेंगे? 320 में से अगर मैं 80 हटा दूं तो 20 हटाओ 300 और 60 हटाऊं तो 240। 240 वालों को 160 दिए गए हैं, 240 वालों को 160। इट मींस जो भी 24 शेयर मांग रहा था उसको 16 शेयर दिए गए हैं। समझ में आया? जो भी 24 शेयर मांग रहा था उसको 16 शेयर दिए गए हैं। चलो अब आगे बढ़ते हैं। अब आपको प्रो राटा का कॉन्सेप्ट समझ में आ गया ना, कैसे हुआ। अब देखो अब क्या होता है, आगे क्या होता है। The excess money received with application was adjusted towards sum due on allotment. जो भी पैसा एक्स्ट्रा मिलेगा, कौन सा एक्स्ट्रा पैसा मैं वो भी अभी आपको समझाऊंगा। जैन होल्डिंग 800 शेयर, जैन जिसके पास 800 शेयर है, fail to pay the allotment money. ठीक है, एक चिंटू है जिसका नाम जैन है, उसके पास 800 शेयर है, उसने क्या नहीं दिया? Jain holding 800 share fail to pay allotment money, application दिया, अलॉटमेंट नहीं दिया, यहां पे जैन के शेयर हो गए हैं फॉरफीट। ठीक है, जैन इज होल्डिंग 800 शेयर्स, इसने 800 के लिए अप्लाई नहीं करा होगा बेटा। क्यों सर, क्यों नहीं अप्लाई करा होगा? देखो दो ही कैटेगरी है, एक तो कैटेगरी ये है जिसका सारा पैसा वापस कर दिया गया, एक कैटेगरी ये है जिसमें हर 24 शेयर पे 16 शेयर मिले हैं, यानी अगर आपने 24 शेयर के लिए अप्लाई करा है तो 16 शेयर आपको मिले हैं। सर कैसे पता चला भाई, 0 से 0 काट रहा हूं बस, 24 शेयर पे 16 मिल रहे हैं। और सिंप्लीफाई अगर कर दूं तो हम लोग लिख देंगे four into six twenty four, four into four sixteen, two into three, two into two, three ratio two हो गया। देखो चौबीस रेशो सोलह को थ्री रेशो टू भी बोल सकता हूं, कटिंग कर दी ना। तो जैन के पास कितने शेयर्स हैं? जैन के पास 800 शेयर हैं, 800 उसको मिले हुए हैं, तो उसने कितने के लिए अप्लाई करा होगा? यहां से क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है। जब आप क्रॉस मल्टीप्लाई कर दोगे तो आ जाएगा applied is equal to 800 into three, चौबीस सौ अपॉन दो, बारह सौ शेयर आ जाएंगे। देखो तो जैन ने 1200 के लिए अप्लाई करा होगा तो उसको 800 मिले होंगे, 1200 के लिए अप्लाई करा तो कितने मिले? 800 शेयर मिले। ठीक है, इसका स्क्रीनशॉट लो फटाफट से, फिर मैं ये हटाऊंगा। परफेक्ट हो गया। जैन का तो ये सिस्टम है, आपको पता चल गया 1200 शेयर के लिए अप्लाई करा होगा तो 800 मिले होंगे। अब अगला देखते हैं कौन है, नेक्स्ट कौन है।
इनके शेयर फॉरफिट कर दिए गए, ये हमने देख लिए। Afterwards the final call was made, Gupta who had applied for 1200 share, Gupta ने अप्लाई करा होगा 1200 के लिए, ठीक है, गुप्ता ने 1200 के लिए अप्लाई करा तो उसको भी 800 ही मिले होंगे, क्योंकि हम पहले ही निकाल चुके थे, है ना। गुप्ता ने अप्लाई करा 1200 के लिए तो उसको 800 मिले होंगे, उसने फाइनल कॉल नहीं दिया, ये दिया, ये दिया, फाइनल कॉल नहीं दिया, उसके यहाँ पे आके शेयर फॉरफिट हो गए। ठीक है सर, फाइनल कॉल नहीं दिया, फॉरफिट हो गए, परफेक्ट हो गया काम हमारा यहाँ तक का। अब एंट्रियां करनी है हमें मेन। चलो कॉल्स इन एरियर्स अकाउंट ओपन करना है, लास्ट में क्वेश्चन बोल रहा है री इशू कैसा हुआ, वो री इशू पे जब पहुंचेंगे तो देखेंगे। चलो शुरू करते हैं। सबसे पहले बच्चे, सबसे पहले एंट्री सबसे पहली वाली सबसे खास है, क्या है? Bank account debit to share application, जितना पैसा एप्लीकेशन पे आया, share application debit to share capital to जो सिक्योरिटी प्रीमियम का पैसा होगा, सिक्योरिटी प्रीमियम टू बैंक जो पैसा हम रिफंड करेंगे, एंड टू शेयर अलॉटमेंट जो पैसा हम अलॉटमेंट पे ट्रांसफर करेंगे अभी के अभी, जो पैसा हम अलॉटमेंट पे ट्रांसफर करेंगे। ठीक है, चलो अब देखो बड़े ध्यान से, बैंक में कितना पैसा आएगा, एप्लीकेशन पे कितना पैसा आएगा। एप्लीकेशन आया था बच्चों थ्री लाख ट्वेंटी थाउजेंड शेयर्स पे, थ्री लाख ट्वेंटी थाउजेंड शेयर्स पे चार रुपए, तो हम तो सीधा कैलकुलेटर पे चलते हैं भैया। Three lakh twenty thousand share पे चार रुपए, बारह लाख अस्सी हजार, twelve lakh eighty thousand rupees आपको रिसीव होंगे। बारह अस्सी, बारह अस्सी। अब यहाँ पे भी आ गया बारह अस्सी। याद रखना बच्चों, कैपिटल में आपको हमेशा वो रखना है जो एक्चुअल में आपको कैपिटल चाहिए था। कैपिटल में तो वही रखोगे ना जितने शेयर्स आपने सच में जनता को ऑफर करे हैं। तो जनता को ऑफर करे एक लाख साठ हजार शेयर, तो एक लाख साठ हजार शेयर पे तीन रुपए का कैपिटल, एक लाख साठ हजार शेयर पे एक रुपए का प्रीमियम। ठीक है, थ्री का कैपिटल है, वन रुपीज का प्रीमियम है, तो एक लाख साठ हजार शेयर पे तीन रुपए के हिसाब से चार लाख अस्सी हजार तो कैपिटल में आएंगे। ठीक है, वन लाख सिक्सटी थाउजेंड आपके प्रीमियम में आएंगे। अब आपने वापस किसका करा, टू बैंक, पैसा वापस करा इस कैटेगरी का, ये एट्टी थाउजेंड वालों को कुछ नहीं दिया ना, तो एट्टी थाउजेंड पे पूरे चार रुपए वापस करोगे, तीन रुपए कैपिटल के और एक रुपया प्रीमियम का। एट्टी थाउजेंड पे फोर, तीन लाख बीस हजार। अब आपके पास जो भी बचता है वो सब आपको फर्दर ट्रांसफर करना पड़ेगा। कितना बचता है चेक करता हूं, बारह लाख अस्सी हजार माइनस चार लाख अस्सी हजार माइनस एक लाख साठ हजार माइनस तीन लाख बीस हजार, तो मेरे पास तीन बीस ही बच रहा है।
मेरे पास कितना बच रहा है? 320 ही बच रहा है। अब सर अगर हमें वैसे कैलकुलेट करना हो कि ये 320 कैसे आया या ये किस तरीके से बच गया, थोड़ा ये भी आइडिया दे दो, तो देखो यहाँ से पता चलेगा। सपोज ये एक ही चिंटू है, इस चिंटू ने 2,40,000 शेयर पे 4 रुपए के हिसाब से पैसा भेजा था, तो 240 पे 4, 240 पे 4, इसने 9,60,000 रुपए भेजे होंगे। सपोज मैं बोल रहा हूँ कि ये एक ही चिंटू ने अप्लाई करे सारे 2,40,000 शेयर एक ही चिंटू ने मांगे, तो भाई इसने 2,40,000 शेयर पे 4 रुपए के हिसाब से पैसा भेजा होगा। कंपनी ने इसको दिए 1,60,000, 1,60,000 पे 4 कितना आ जाएगा? 64, 640। तो कितने बचेंगे? 6 में से 4 गए तो 2, 9 में से 6 गए तो 3। देखो क्या 3,20,000 इसी का एक्स्ट्रा हुआ, इसी कैटेगरी का 3,20,000 एक्स्ट्रा हो गया या नहीं हो गया? अब कंपनी क्या करेगी, कंपनी चेक करेगी कि इससे अलॉटमेंट पे क्या लेना है। तो देखो अब इस चिंटू को यह बोला गया कि हम आपको 2,40,000 शेयर तो नहीं दे पाएंगे, हम आपको 1,60,000 शेयर दे पाएंगे, जिसके हमें आपसे कितने पैसे लेने हैं? 640। आपने हमें कितने दिए हैं? 960। तो आपके हमारे पास 320 एक्स्ट्रा है, है ना। अगर मैं किसी दुकान पे जाके बोल रहा हूं कि मुझे 2,40,000 पीस दे दो और वहां मुझे 1,60,000 पीस ही मिले, तो बाकी बचा हुआ पैसा कंपनी के पास एक्स्ट्रा है या नहीं है? कंपनी उसको कैसे एडजस्ट करता है? कंपनी बोलता है कि आप हमारे 1,60,000 शेयर के लिए तो शेयर होल्डर हो, तो 1,60,000 शेयर पे 6 रुपए हमने अभी आपसे अगली कॉल पे भी लेने हैं, है ना। 160 पे 6 रुपीज आपसे अगली कॉल पे भी लेने हैं, 1,60,000 पे 6 रुपए, यानी हमने आपसे 9,60,000 अभी आगे लेने हैं। उस 960 में से 320 आप मत देना, ये आप मत देना, ये आपका एडवांस हो जाएगा, बाकी दे देना, ठीक है। तो बड़े आराम से अलॉटमेंट पे ये पैसा एडजस्ट हो सकता है। ओके, तो इसका स्क्रीनशॉट ले लो या नोट करना है कर लो, ताकि आपके पास काम आए, आपको याद रहे, राइट। चलो मैं इसे हटा रहा हूँ, ये सिर्फ मैंने इसलिए लिखा था ताकि मैं आपको समझा पाऊँ कि ये 320 किस तरीके से आया। ओके, चलो अब हमारा एप्लीकेशन का काम हो गया, पहली सीढ़ी आप सही चढ़ गए, अब बची 2 सीढ़ियां और, अलॉटमेंट और फर्स्ट एंड फाइनल कॉल। चलो अलॉटमेंट पे चलते हैं। अलॉटमेंट का पैसा बच्चे पहले मांगना पड़ेगा। Share allotment account debit, share allotment account debit to share capital. एक तो मुझे अलॉटमेंट पे कैपिटल का पैसा चाहिए, एंड टू सिक्योरिटी प्रीमियम, एक हमें प्रीमियम का पैसा चाहिए, ठीक है ना। अब हमें अलॉटमेंट पे कितना पैसा चाहिए, हम बोलेंगे यार 1,60,000 शेयर पे, 1,60,000 शेयर पे 3 रुपये तो कैपिटल के और 1,60,000 शेयर पे 3 रुपये प्रीमियम के, तो 160 into three, four eighty capital के लेने हैं हमें, फोर एट्टी प्रीमियम के लेने हैं हमें, टोटल नाइन सिक्सटी हमें लेने हैं। ठीक है, टोटल कितना पैसा लेना है अलॉटमेंट पे, नाइन सिक्सटी। अब बड़े ध्यान से यहाँ पे मेरी बात को समझना कि क्या हो रहा है। अब हो क्या रहा है, जब पैसा मिलेगा तो एक तो जैन ने पैसा नहीं दिया तो उसको हम बोलते हैं कॉल्स इन एरियर्स, नुकसान हो गया, उसको डेबिट करूंगा, bank debit, calls in arrear debit to share allotment. अब देखो बच्चे बड़े ध्यान से मेरी बात समझना, शेयर अलॉटमेंट पे हमें nine lakh sixty thousand rupees total लेने थे, नाइन सिक्सटी लेने थे, जिसमें से ऑलरेडी थ्री ट्वेंटी पहले आ चुके थे। नाइन सिक्सटी में से थ्री ट्वेंटी पहले आ गया है ना, जो एक्स्ट्रा अमाउंट है, तो वो तो अब हम नहीं लेंगे। तो नाइन सिक्सटी में से, नाइन सिक्सटी में से थ्री ट्वेंटी अगर मैं हटा दूं तो छः लाख चालीस हज़ार बचा। छः लाख चालीस हज़ार मेरा अलॉटमेंट पे आना चाहिए, सिक्स लाख फोर्टी थाउजेंड मेरा अलॉटमेंट पे आ गया। ठीक है कि नाइन सिक्सटी में से थ्री ट्वेंटी मैंने नहीं लेने, तो मुझे अलॉटमेंट पे कितना पैसा चाहिए, छः चालीस। अब मुझे बस एरियर चेक करना है कि एरियर कितना है। एरियर के लिए आपका दिमाग चलना बहुत इंपॉर्टेंट है, नहीं तो गलती हो जाएगी। सर दिमाग चलना क्यों इंपॉर्टेंट है समझो। देखो जैन ने पैसा नहीं दिया, अब बच्चे क्या करते हैं, आठ सौ शेयर थे उसके पास, आठ सौ पे छह रुपए नहीं दिए, एरियर लिख दो। नहीं बेटा जल्दी मत करो, मेरी बात समझो। जैन ने बारह सौ शेयर के लिए अप्लाई करा था। कितने शेयर के लिए अप्लाई करा था, बारह सौ शेयर्स के लिए। तो बारह सौ शेयर पे उसने चार रुपए एप्लीकेशन पे भेजे होंगे। एप्लीकेशन फोर रुपीज का था, थ्री प्लस वन फोर। जैन ने बोला होगा मुझे बारह सौ शेयर चाहिए, मैं बारह सौ पे चार रुपए भेज रहा हूं। बारह सौ पे चार रुपए कितने बैठे, फोर्टी एट हंड्रेड रुपीज। कंपनी ने जैन को दिए आठ सौ शेयर, कंपनी ने बोला हमें आपको आठ सौ शेयर ही देने हैं, बाकी हम नहीं दे पाएंगे। तो आठ सौ पे चार, बत्तीस सौ रुपए। तो जैन के बारह सौ रुपए कंपनी के पास एक्स्ट्रा हो गए, बारह सौ नहीं सोलह सौ, सोलह सौ रुपए कंपनी के पास एक्स्ट्रा हो गए या नहीं हो गए? ट्वेल्व हंड्रेड पे चार, फोर्टी एट हंड्रेड उसने भेजे होंगे, एट हंड्रेड पे फोर, थर्टी टू हंड्रेड कंपनी ने रख लिए। अब कंपनी के पास सिक्सटीन हंड्रेड उसके एक्स्ट्रा हैं, राइट। कंपनी सिक्सटीन हंड्रेड को क्या करेगी, कंपनी बोलेगी हमें आपसे अभी कितना पैसा लेना है, एट हंड्रेड हमने आपको दिए हैं, एट हंड्रेड पे सिक्स हमें आपसे अलॉटमेंट पे लेना है, फोर्टी एट हंड्रेड हमें आपसे लेने हैं। इस फोर्टी एट हंड्रेड पे आप सोलह सौ मत देना क्योंकि आपके पहले से आए हुए हैं, तो आप हमें बस थर्टी टू हंड्रेड दे देना, सोलह सौ हम आपके यहाँ पे एडजस्ट कर देंगे। फोर्टी एट हंड्रेड माइनस सोलह सौ, थर्टी टू हंड्रेड हम आपके एडजस्ट कर देंगे। तो थर्टी टू हंड्रेड जैन को देने थे और वो नहीं दे पाए, ये एरियर है। आठ सौ पे छह एरियर नहीं है, गलती हो जाएगी। आठ सौ पे छह के बाद ये पिछला वाला एडवांस माइनस करने के बाद जो बचेगा बत्तीस सौ, ये एरियर है, थ्री थाउजेंड टू हंड्रेड का एरियर है। तो छः चालीस में से थ्री थाउजेंड टू हंड्रेड हटाओ, छः लाख चालीस हज़ार minus three thousand two hundred, six thirty six eight hundred, six thirty six eight hundred ये हमें यहाँ पे रिसीव होंगे, ठीक है। ये हमें यहाँ पे क्या हो जाएगा, रिसीव हो जाएगा। अब हमें क्या करना है, हमें करने हैं जैन के शेयर्स इमीडिएटली फॉरफिट। जैन के शेयर्स इमीडिएटली फॉरफिट करने हैं, तो इमीडिएटली फॉरफिट करने के लिए क्या करना पड़ेगा, share capital account debit, Jain ने प्रीमियम भी नहीं दिया तो प्रीमियम के लिए रोना पड़ेगा, एसपी पूरा लिख देता हूँ, security premium debit to calls in arrears to share forfeiture, ठीक है। तो ये हमारे पास एंट्री बन जाएगी, share capital account debit, security premium debit to calls in arrear to share forfeiture. Okay sir, share capital पे क्या लिखते हैं, नंबर ऑफ शेयर फॉरफिटेड, कितने शेयर्स हैं, 800 shares into called up. Called up अभी तक कितना था, अभी तक कॉल्ड अप बच्चे सिर्फ ये था छह रुपए, तीन और तीन छह। Called up never include premium, मैंने आपको नोट बड़ा बड़ा करके लिखवाया है, called up never include premium. तो 800 पे 6, 4800 तो यहाँ आ जाएगा। जो कंपनी को प्रीमियम नहीं मिला उस पर रोएगी, कितना प्रीमियम, 3 रुपए नहीं मिले, 800 पे 3, 2400 नहीं मिले। Calls in arrear as it is जो आपने यहाँ डेबिट करा है वही क्रेडिट कर दो, तो आपके पास बाकी शेयर फॉरफीचर बैलेंस में आ जाएगा। अब देखो हमारे पास 4800 प्लस 2400 माइनस 3200, हमारे पास आ जाएगा 4000। हमारे पास कितना आ जाएगा, 4000 आ जाएगा, ठीक है या नहीं है, परफेक्ट है। तो हमारे पास यहाँ पे 4000 रुपीज़ शेयर फॉरफीचर में आ जाएगी, कंपनी बोलेगी कि हमने इसके 4000 रुपये रखे हैं, परफेक्ट है जी। इस तरीके से हम लोग यहाँ पे अब शेयर्स कर चुके हैं फॉरफीट। अब हमें फर्स्ट कॉल की तरफ चलना है। पहले यहाँ तक आराम से स्क्रीनशॉट ले लो, आराम से नोट कर लो, कोई भी समस्या वाली बात नहीं है, ठीक है जी। सॉर्टेड, जैन का काम खत्म हो चुका है। अब हम ये हटा रहे हैं, अब हम चलते हैं क्योंकि मेरे पास स्पेस बहुत कम है, तो यहीं पे मैं करने की कोशिश करूंगा। अब हमें फर्स्ट कॉल मांगनी है, share first call debit, first call debit to share capital to security premium, right. अब बच्चों एक बात याद रखनी है, मेरे पास 1,60,000 टोटल शेयर्स थे, 160 में से 800 शेयर जैन के फॉरफिट कर चुका हूं, तो अब जो मैं कॉल मांगूंगा वो one lakh sixty thousand, one lakh sixty thousand minus आठ सौ, वन फिफ्टी नाइन टू हंड्रेड पे मांगूंगा, वन फिफ्टी नाइन टू हंड्रेड पे, ठीक है। तो यहाँ पे जो मैं कॉल मांगूंगा, मांगूंगा one fifty nine two hundred into six, one fifty nine two hundred into four and one fifty nine two hundred into two, ठीक है ना, one fifty nine two hundred into six.
Nine fifty five two hundred, nine fifty five two hundred, one fifty nine two hundred into four, six thirty six eight hundred, one fifty nine two hundred into two, three one eight four double zero. ठीक है जी, ये हमने फर्स्ट और फाइनल कॉल मांग लिया। ठीक है, अब जब पैसा मिलने की बारी आई तो यहाँ पे एक मिस्टर गुप्ता है, उन्होंने भी पैसा नहीं दिया, तो यहाँ क्या एंट्री बनेगी, बैंक अकाउंट डेबिट, फिर से calls in arrears debit to share first and final call. ठीक है, फर्स्ट एंड फाइनल कॉल पे तो पूरा अमाउंट नौ लाख पचपन हजार दो सौ। मिस्टर गुप्ता के पास कितने शेयर्स थे? मिस्टर गुप्ता के पास भी आठ सौ शेयर ही थे। सर मिस्टर गुप्ता का भी चेक करूँगा कितना अप्लाई करा, कितना भेजा होगा? नहीं, कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि कोई भी पैसा फर्स्ट कॉल तक गया ही नहीं था एडवांस का। एडवांस का मैक्सिमम पैसा कहाँ तक गया था? अलॉटमेंट तक गया था। तो जब कोई एडवांस है ही नहीं फर्स्ट कॉल पे, तो मिस्टर गुप्ता कोई एक्स्ट्रा पैसा होगा ही नहीं, तो आपको चेक करने की ज़रूरत नहीं है। कब चेक करना है अप्लाइड अलॉटेड? जब वहां पे पैसा एक्स्ट्रा उस पर्टिकुलर कॉल तक गया हो। जब कॉल तक गया ही नहीं वो पैसा, फिर क्या टेंशन लेनी, सीधा आठ सौ शेयर पे उसने पैसे नहीं दिए। क्या नहीं दिया गुप्ता ने? आठ सौ शेयर पे छह रुपए, आठ सौ छह रुपये, छह रुपये कितने बैठ जाएंगे हमारे पास? Eight hundred into six, forty eight hundred, बाकी आपको रिसीव हो जाएगा कितना sir? Nine lakh fifty five thousand two hundred minus forty eight hundred, नौ पचास चार सौ, नौ लाख पचास हज़ार चार सौ, ये आपको हो जाएगा रिसीव। ठीक है, अब हमें क्या करना है, हमें अब इसके शेयर्स भी फॉरफिट करने हैं। कंपनी इसके शेयर्स भी फॉरफिट करेगी, तो फॉरफिट कैसे करती है? Share capital account debit, share capital debit, इसने भी प्रीमियम नहीं दिया तो security premium debit, to calls in arrears, call का नाम लिखने की जरूरत नहीं है, सीधा लिख दो to calls in arrear and to share forfeiture. क्या होगा सर? सबसे पहले नंबर ऑफ शेयर फॉरफिटेड, कितने शेयर फॉरफिट करेगा यहाँ गुप्ता के? आठ सौ शेयर, कॉल्ड अप पूरा दस है यहाँ तक, तो आठ सौ पे पूरे दस, तो यहाँ तो आ जाएगा आठ हज़ार। कितना प्रीमियम नहीं दिया? आठ सौ पे दो, यहाँ पे आ जाएगा सोलह सौ, कॉल्स इन एरियर आ गया अड़तालीस सौ, बाकी हमें रिसीव हो जाएगा आठ सौ, सोलह सौ माइनस अड़तालीस सौ, आठ हज़ार प्लस सोलह सौ माइनस अड़तालीस सौ, तो ये अड़तालीस सौ ही आ जाएगा। लो सर, ये भी हमने फॉरफिट कर दिया, ठीक है। यहाँ तक का हमारा काम हो गया है। जल्दी से फटाफट स्क्रीनशॉट लो, क्योंकि मुझे अब जगह चाहिए तो मैं ऊपर वाला हटाऊंगा तभी मैं आगे कर पाऊंगा। डन, चलो अब इसको हटा रहा हूँ मैं सब, ये सब काम हमारा हो चुका है। आओ सर, ठीक है जी। अब क्या करना है, अब देखो आगे लिखा हुआ है These shares were also forfeited. Out of the forfeited shares, 1000 share were reissued at rupees 8 per share fully paid up. 1000 share क्या करे गए हैं, रीइशू करे गए हैं आठ रुपए में, ठीक है सर। तो रीइशू करने की entry bank account debit, share forfeiture debit to share capital, bank account debit, share forfeiture account debit to share capital. दस वाला शेयर दो रुपए के डिस्काउंट पे आठ में इशू करा गया है। कितने शेयर्स? एक हज़ार शेयर्स। एक हज़ार इंटू दस, दस हज़ार, एक हज़ार इंटू दो, दो हज़ार, एक हज़ार इंटू आठ, आठ हज़ार। ठीक है जी, परफेक्ट हो गया। अब बच्चे आता है असली खेल। असली जो खेल है वो यहाँ पे है। सर असली खेल क्या है, देखो बात समझो। हमने फॉरफिट कितने शेयर्स करे थे भाई? 800 शेयर तो फॉरफिट करे थे जैन के, जैन के 800 शेयर जिसपे हमने कितना पैसा बनाया था, 800 शेयर जब फॉरफिट करे, ये करे तो 4000 रुपए का प्रॉफिट हुआ था, 4000 रुपए का प्रॉफिट हुआ था। गुप्ता के कितने शेयर फॉरफिट करे थे? गुप्ता के भी 800 शेयर फॉरफिट करे थे। गुप्ता के 800 शेयर फॉरफिट करने पे 4800 रुपए का प्रॉफिट हुआ था, 4800 रुपीज का प्रॉफिट हुआ था। तो हमने जो टोटल फॉरफिट करे हुए थे वो 1600 शेयर फॉरफिट करे हुए थे, लेकिन री इशू कितने करे हैं? री इशू करे हैं मात्र 1000। तो 1000 में किसके कितने हैं ये पता होना बहुत जरूरी है, क्योंकि उसी का उतना प्रोपोर्शनेट प्रॉफिट हम यूज कर पाएंगे, राइट। तो देखते हैं क्या है, क्या लिखा हुआ है, the reissued share include all the forfeited shares of Jain. जो री इशू हुए हैं उसमें सभी शेयर जैन के री इशू हुए हैं। इसका मतलब अगर मैंने 1000 शेयर री इशू करे हैं, अगर मैंने 1000 शेयर री इशू करे हैं तो इसके अंदर जैन के सारे शेयर हैं। 800 शेयर तो जैन के हैं, 800 तो जैन के हैं, तो गुप्ता के कितने हुए? 200 शेयर।
गुप्ता के कितने हुए? 200 शेयर। तो जब मैं रीइशू करते टाइम ये डिस्काउंट दे रहा हूं, ये जो 2000 का डिस्काउंट दे रहा हूं, इसके अंदर ज्यादा अमाउंट जैन की होगी और कम अमाउंट गुप्ता की होगी। यही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, यही तो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अब देखो एक बात बताओ मुझे, जैन के अगर जैन के अगर 800 शेयर हैं, सारे के सारे रीइशू कर दिए गए, तो इसका सारा का सारा प्रॉफिट यूज कर सकते हो, इसका सारा का सारा प्रॉफिट यूज कर सकते हो। जैन का प्रॉफिट कितना है? 4000, ये तो सारा यूज हो जाएगा। गुप्ता के सिर्फ 200 शेयर यूज हुए हैं, तो गुप्ता के 200 शेयर का प्रॉफिट आपको निकालना पड़ेगा। सर 200 शेयर का प्रॉफिट क्यों निकालना है? क्योंकि भैया गुप्ता का 800 शेयर पे 4800 रुपए का प्रॉफिट हुआ है, 800 शेयर पे 4800 रुपीज का प्रॉफिट हुआ है, एक पे कितना हो गया? 4800 अपॉन 800, वही यूनिटरी मेथड। अब जब री इशू करे तो सिर्फ 200 शेयर री इशू करे, तो प्रॉफिट आपको उतने शेयर का पता होना चाहिए जितने री इशू करे गए। ओके, तो 200 पे कितना? 4800 अपॉन 800 इंटू 200, ठीक है, जस्ट इसका 1/4 हो जाएगा, 1200 आना चाहिए। 4800 अपॉन 800 इंटू 200, 1200, यस। तो गुप्ता का जो प्रॉफिट यूज कर सकते हो आप, वो मैक्सिमम 1200 यूज कर सकते हो। तो टोटल प्रॉफिट कितना यूज कर सकते हो? 4000 सारा का सारा जैन का, गुप्ता का सिर्फ 1200, 5200 आप यूज कर सकते हो। 5200 में से आपने कितना यूज करा है यहाँ पे? 2000। 5200 में से अगर 2000 यूज हुआ तो कितना बचा? 3200 और बचा, वो 3200 जाएगा सीधा कैपिटल रिजर्व में। उसको हम क्या एंट्री करेंगे? उसकी एंट्री करेंगे हम share forfeiture account debit, कहाँ लिखूं, share forfeiture debit to capital reserve, ठीक है। 5200 में से 2000 हटा दूं तो बत्तीस सौ रुपये ट्रांसफर हो जाएंगे, बत्तीस सौ रुपये हमारे पास ट्रांसफर हो जाएंगे। देखो बहुत ही शानदार क्वेश्चन था, बहुत ही एक्सीलेंट क्वेश्चन। ये लास्ट वाला स्टेप थोड़ा ध्यान से देखने वाला है, बाकी जेन्युइन है, क्वेश्चन बड़ा है, ओवर सब्सक्रिप्शन प्रोराटा का है, टाइम लगता है, वीडियो को दो दो तीन तीन बार देखो तो दिमाग में घुसेगा, ठीक है। क्या लिखा था देखो, लास्ट वाला पॉइंट सबसे इंपॉर्टेंट है। आपको दो चीजें माइंड में रखनी है। पहली बात ये पता होना चाहिए कि किसके कितने शेयर रीइशू हैं। दूसरी बात, जितने रीइशू हैं ना उतने शेयर का प्रॉफिट। जैन के सारे शेयर रीइशू हुए तो पूरा प्रॉफिट ले लिया। देखो जैन के 800 पे 4000 का प्रॉफिट था ना, पूरा ले लिया। लेकिन गुप्ता के क्योंकि 800 पे तो प्रॉफिट था 4800 का, लेकिन हमने सिर्फ 200 रीइशू करे तो 200 का प्रॉफिट निकाला, 200 का निकला 1200, तो वही यूज होगा बस, ये बात याद रखना, ठीक है। ये एक बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, स्क्रीनशॉट लो, फिर एक क्वेश्चन और कराता हूं।
अब करते हैं गाइज एक और शानदार क्वेश्चन जिसमें आपको प्रो राटा का कॉन्सेप्ट और अच्छे से क्लैरिटी आ जाएगी। ये दो ही क्वेश्चन मैं इस वीडियो में कवर करूंगा और मैं चाहता हूं कि तुम इस वीडियो को दो दो तीन तीन बार देखो और बहुत अच्छे से इस टॉपिक की प्रैक्टिस करो। अब देखो क्या है, एक्सेल लिमिटेड इनवाइटेड, बहुत ध्यान से करना, मेरे पास स्पेस कम है तो मैं इसमें छोटा छोटा लिखूंगा क्योंकि क्वेश्चन बड़ा है ये। Excel limited invited applications for एक lakh equity shares of rupees ten each at par. ठीक है, एक लाख शेयर्स हैं, दस रुपए का एक है, पार पे इशू करा गया था। अमाउंट कैसे कैसे है, थ्री फोर तीन चार और तीन, तीन एप्लीकेशन पे, चार, अ, अलॉटमेंट पे और तीन फर्स्ट कॉल पे। Issue was over subscribed by three times. Issue over subscribed हुआ कितने से, तीन गुना। इसका मतलब आप एक लाख शेयर इशू कर रहे हो लेकिन जनता मांग रही है तीन लाख, तो पब्लिक ने डिमांड करी तीन लाख शेयर्स की। अब आपको एनी हाउ एक लाख देने पड़ेंगे, है ना, तीन लाख वालों को एक लाख देने पड़ेंगे। कैसे करें? Applications for twenty percent shares were rejected, बीस परसेंट शेयर रिजेक्ट कर दिए गए। तो तीन लाख का ट्वेंटी परसेंट कितना बैठेगा? तीन लाख का ट्वेंटी परसेंट बैठेगा हमारे पास साठ हजार। तो सिक्सटी थाउजेंड वालों को तो कुछ नहीं दिया, ये तो हो गया निल। ठीक है, उसके बाद लिखा हुआ है allotment was made to the remaining applicants as follows. बाकी बच्चों को कैसे अलॉटमेंट करा गया? वन सिक्सटी वालों को एट्टी, एक कैटेगरी बनाई जिसमें वन सिक्सटी वालों को एट्टी दिए गए, जस्ट हाफ, जस्ट हाफ हो गया बच्चे, तो टू रेशो वन का रेशो बन गया, है ना। और एक कैटेगरी और बनी जिसमें अस्सी वालों को बीस, वन फोर्थ, अस्सी वालों को बीस, वन फोर्थ। एक बार चेक कर लो क्या पूरे हो गए, चेक करो। सिक्सटी और एट्टी आपके पास आ गया वन फोर्टी और वन सिक्सटी थ्री लाख, और ये भी वन लाख पूरा हो गया। यस, बिल्कुल कंप्लीट हो गया, यहाँ तक हमारा काम हो गया। यहाँ तक समझ में आता है किस तरीके से कैसे चीजें करी गई हैं। ये है प्रोराटा, कुछ वापस कर दिए, कुछ को आधे दिए, कुछ को वन फोर्थ दिए। तो इनको आप तीन लोग मान लो। पहला वाला चिंटू मान लो, चिंटू नहीं, चिंटू तो हमारा उसको शेयर मिलना चाहिए, बंटी है। बंटी ने सिक्सटी थाउजेंड शेयर मांगे, इसे कुछ नहीं मिले। चिंटू ने मांगे वन सिक्सटी तो आधे मिले एट्टी थाउजेंड। चिंटी ने मांगे एट्टी तो इसको ट्वेंटी मिले। ठीक है, अब हो क्या रहा है, excess money received with application was adjusted towards sum due on allotment and first and final call. Important point, सावधान इंडिया सवाल। जितना भी एक्स्ट्रा पैसा आएगा वो अलॉटमेंट पे भी जाएगा और वो कॉल पे भी जाएगा। कॉल पे तभी जाता है अगर क्वेश्चन बोले, अदरवाइज कोई भी फालतू पैसा है, एक्स्ट्रा पैसा आया है तो वो आप अलॉटमेंट के बाद वापस करते हो, ये बात याद रखना। कॉल पे तभी जाता है अगर क्वेश्चन ऐसे बोले, अदरवाइज वापस। ठीक है, all the calls were made and were duly received, सारा पैसा मिल गया, except final call by a share holder belonging to category one who has applied for तीन सौ बीस शेयर। एक शेयर होल्डर इस कैटेगरी में था, इसने 320 के लिए अप्लाई करा। अब भैया अगर ये कैटेगरी में है, अगर इस कैटेगरी में है तो इस कैटेगरी में क्या हो रहा है, जस्ट आधे शेयर मिल रहे हैं। अगर आप 160 मांग रहे हो तो आपको 80 मिल रहे हैं, तो ये 320 मांग रहा होगा तो इसको आधे मिले होंगे 160, है ना, सीधी सीधी सी बात है ना। तो इसके पास 160 शेयर्स होंगे, इसके पास कितने शेयर्स होंगे, 160। 160 शेयर्स पे इसने क्या नहीं दिया, Who has applied for 320 shares failed to pay final call, ये दिया, ये दिया, ये नहीं दिया, ठीक है। उसके बाद his shares were forfeited, ये फॉरफिट कर दिए गए, यहीं पे ये शेयर हो गए forfeit, okay done. The forfeited shares were reissued at rupees 15 per share fully paid up. इनको क्या करा गया है, वापस से, आ, री इशू कर दिया गया है, राइट। एक बार दोबारा देख लेते हैं। Excess money received on application was adjusted towards sum due on allotment and first and final call. All the calls were made and duly received except the final call by a shareholder belonging to category 1, इस कैटेगरी में है, who has applied for 320 shares, his shares were forfeited and forfeited shares were reissued at 15 per share. Reissue की बात बाद में करेंगे, शुरू करते हैं हम क्वेश्चन को, ठीक है। सबसे पहले एप्लीकेशन आएगा, bank account debit to share application account, share application account debit to share capital to bank, जो पैसा वापस करा गया है, टू शेयर अलॉटमेंट, जो एक्स्ट्रा पैसा होगा। बड़े ध्यान से करने वाला सवाल है बच्चे, यही एंट्री सबसे पहले गलत हो जाती है बच्चों की, तो आगे तो क्या ही बढ़ेगा क्वेश्चन। देखो एप्लीकेशन कितने शेयर्स के लिए आया था, 3 लाख शेयर्स के लिए आया था, तो 3 लाख शेयर्स पे 3 रुपए, 3 लाख पे 3, 9 लाख रुपीस हमें रिसीव हुए, 9 लाख रुपए हमें रिसीव हुए। कैपिटल में कितना आएगा अब? कैपिटल में मैंने आपको बताया था जो एक्चुअली आपको चाहिए, एक्चुअली कितना चाहिए, 1 लाख शेयर पे 3 रुपए, 1 लाख पे 3, 3 लाख, ठीक है, 1 लाख पे 3, 3 लाख। बैंक में वो आता है जो आपने वापस कर दिया, वापस किसका करा था, पहला वाला बंटी का, 60,000 शेयर, 60,000 पे 3, 6 इंटू 3 180, 180 हमने वापस कर दिए। अलॉटमेंट पे कितना पैसा जाएगा अब? अलॉटमेंट पे जाता है सर एक्स्ट्रा अमाउंट, है ना, अलॉटमेंट पे क्या जाता है, एक्स्ट्रा अमाउंट। अब सर अगर देखा जाए, देखो पिछले वाले क्वेश्चन में ना हमने बैलेंस लिख दिया था सीधा, लेकिन यहाँ बैलेंस काम नहीं करेगा बेटा इस क्वेश्चन में। काम क्यों नहीं करेगा देखो बताता हूँ। 9 लाख माइनस 3 लाख माइनस 180, 4,20,000 आ रहा है। देखो 420 आ रहा है, लेकिन ये 420 आप सीधा यहाँ नहीं लिख सकते, अलॉटमेंट में नहीं लिख सकते बच्चे, काम नहीं करेगा। सर क्यों काम नहीं करेगा समझाओ तो, समझाता हूँ। कैटेगरी वाइज बात करते हैं। एक का तो पैसा ही वापस कर दिया तो उसे तो छोड़ ही दो, ये वाला तो छोड़ ही दो, इसका तो पैसा ही वापस कर दिया। यहां से शुरू करते हैं।
160 पे तीन रुपए एप्लीकेशन के, 160 पे तीन रुपए एप्लीकेशन के इसने भेजे, तो कितना पैसा भेजा? 16 32 48, चार लाख अस्सी हजार इसने भेजे। हमने इसको कितने शेयर्स दिए? जस्ट आधे, अस्सी हजार पे तीन, दो चालीस, तो इसका पैसा कितना एक्स्ट्रा है? इसका 240 एक्स्ट्रा है। इसका कितना एक्स्ट्रा है? 240 इसका एक्स्ट्रा है, ठीक है। हम बोलेंगे कि आपका आधा पैसा हमारे पास फालतू है। अब हमने आपको अस्सी हजार दिए हैं, तो आपसे अलॉटमेंट पे कितना पैसा लेना है? अस्सी हजार पे चार रुपए, यानी तीन लाख बीस हजार आपसे लेने हैं, है ना भाई। इस शेयर होल्डर को अस्सी हजार शेयर दिए गए, तो इससे अलॉटमेंट पे कितना पैसा लेना है? अस्सी हजार पे चार, थ्री ट्वेंटी लेने हैं, जिसमें से टू फोर्टी इसके पहले आए हुए हैं, तो ये एडजस्ट हो जाएंगे सारे, ये सारे एडजस्ट हो जाएंगे, यानी कि अलॉटमेंट पे 240 तो एक कैटेगरी के एडजस्ट हो जाएंगे, पहली वाली कैटेगरी के, सही है, बिल्कुल सारा एडजस्ट हो जाएगा बड़े आराम से। अब दूसरी कैटेगरी की बात करता हूं। अस्सी हजार पे उसने अस्सी हजार शेयर मांगे थे ना, अस्सी हजार पे तीन रुपए भेजे होंगे, एट्टी थाउजेंड पे थ्री, दो लाख चालीस हजार। हमने इसको कितने शेयर दिए हैं? जस्ट बीस हजार शेयर दिए हैं, ओनली ट्वेंटी थाउजेंड। ट्वेंटी थाउजेंड पे थ्री, सिक्सटी थाउजेंड। इसका कितना पैसा एक्स्ट्रा हो गया बेटा? वन एट्टी एक्स्ट्रा हो गया। ये इसका एक्स्ट्रा है, ये एक्स्ट्रा पैसा है, ये हम आगे एडजस्ट करते हैं, है ना। अब देखो, इसे आप ट्वेंटी थाउजेंड इंटू क्या मांगोगे अलॉटमेंट पे? इससे अलॉटमेंट पे मांगोगे इससे चार रुपए, twenty thousand into four, eighty thousand. तो वन एट्टी में से एट्टी तो यहाँ एडजस्ट हो जाएगा, वन एट्टी में से एट्टी तो यहाँ एडजस्ट हो जाएगा, तो ये अलॉटमेंट पे कुछ नहीं देगा। अलॉटमेंट पे आपको इससे कुछ नहीं लेना। क्यों नहीं लेना? क्योंकि इससे आप पहले से ही बहुत पैसा फालतू आया हुआ था, वन एट्टी फालतू आए हुए थे, वन एट्टी में से एट्टी यहाँ पे एडजस्ट हुए, तो अलॉटमेंट पे इसके मैक्सिमम एडजस्ट ही एट्टी हो सकते हैं, इससे ज्यादा नहीं हो सकते भाई एडजस्ट, इससे ज्यादा एडजस्ट ही नहीं हो सकते क्योंकि पैसा ही उतना लेना है। तो अभी भी एक लाख बचा, वो कहाँ जाएगा? कॉल पे जाएगा, यानी बीस हजार शेयर पे कॉल कितने का है? तीन रुपए का। साठ हजार आपको कॉल पे लेना है, और हमारे पास इसका कितना पैसा अभी फालतू पड़ा हुआ है? एक लाख रुपए। एक लाख में से साठ यहाँ एडजस्ट हो जाएगा, तो इसको कॉल पे भी कुछ नहीं देना। अभी भी साठ एडजस्ट करने के बाद भी कितना बचा? फोर्टी बचा। ये जो फोर्टी है बेटा, ये रिफंड करना पड़ेगा, ये फोर्टी थाउजेंड रिफंड करना पड़ेगा। इतना ज्यादा एक्स्ट्रा पैसा आ चुका है इस कैटेगरी का, इस कैटेगरी का इतना पैसा फालतू आया है कि हम एडजस्ट ही नहीं कर पा रहे, हमें वापस ही करना पड़ेगा और कोई ऑप्शन ही नहीं है। तुम सोचो ना कि तुमने इसको बीस हजार शेयर दिए हैं, तुम्हें बीस हजार पे दस रुपए लेने हैं, बीस हजार पे दस कितना बैठता है? बीस हजार पे दस, दो लाख रुपए बैठते हैं। और इसने एप्लीकेशन पे ही कितना भेज दिया था? इसने एप्लीकेशन पे ही दो लाख चालीस हजार भेज दिए थे।
तो आपको 40 तो वापस करने ही पड़ेंगे ना इसके, और इससे कुछ भी नहीं ले सकते आप, अलॉटमेंट पे भी कुछ नहीं मांगोगे, फर्स्ट कॉल पे भी कुछ नहीं मांगोगे, क्योंकि पहले ही उसने इतना पैसा एक्स्ट्रा दे दिया। तो अब देखो क्या होगा, यहाँ अलॉटमेंट पे 420 आ ही नहीं सकता। देख रहे हो क्यों नहीं आ सकता? क्योंकि सर फर्स्ट कैटेगरी का सिर्फ 240 आ सकता है और सेकंड कैटेगरी का सिर्फ 80 आ सकता है। तो मैक्सिमम कितना बना यहाँ पे, 320 आ सकता है, ठीक है। और बाकी जाएगा कॉल पे, उसको हम बोलते हैं कॉल्स इन एडवांस। जो कॉल पे जाएगा इसका कितना, 60,000, और जो एक्स्ट्रा अभी भी बचा वो यहाँ बैंक में प्लस होगा, 180 प्लस 40। आप एग्जाम में इसको पूरा लिख के आना, 180 और 40 220 यहाँ पे आएगा। यही एंट्री ध्यान से देखने वाली है बच्चे, यहीं पे मार्क्स कट जाते हैं। यही एंट्री आपको बड़े ध्यान से देखनी है। तीन कैटेगरी थी, पहली का तो पैसा ही वापस कर दिया, दूसरी कैटेगरी को बड़े ध्यान से देखा तो मुझे समझ में आया कि इसका पैसा जितना भी एक्स्ट्रा है, 240 एक्स्ट्रा है, वो सारा अलॉटमेंट पे एडजस्ट हो गया बड़े आसानी से। लेकिन तीसरी कैटेगरी जो है उसका इतना पैसा फालतू था कि वो एडजस्ट करने के बाद भी बचेगा, जो बचा वो हमने बैंक में डाला, वापस करा। ठीक है, परफेक्ट है। अब एक चीज और यहां से समझ में आती है, ये जो एरियर हुआ था 320 शेयर पे, ये सेकंड कैटेगरी में हो ही नहीं सकता था। सर क्यों नहीं हो सकता था? अगर मैं क्वेश्चन पेपर इस तरीके से सोचूं कि बच्चे को कंफ्यूज करना है तो मैं आपको एग्जाम में कैटेगरी बताऊंगा ही नहीं कि ये 320 वाला कौन सी कैटेगरी में है। कैटेगरी क्यों नहीं बताऊंगा? क्योंकि एक कैटेगरी तो वो थी जिसका सारा पैसा वापस कर दिया, ये वाला, तो ये तो पिक्चर में ही नहीं है। अब दो कैटेगरी बची, इस वाली कैटेगरी का इतना पैसा फालतू था कि हमें वापस करना पड़ा, तो इसका एरियर वैसे ही नहीं हो सकता। इसने तो शुरू में इतना पैसा दे दिया तो एरियर हो नहीं सकता, तो एरियर सिर्फ इसी में से हो सकता था। समझे? दिमाग चलना चाहिए तुम्हारा इस चीज पे, यही तो शेयर्स में खास बात है। आओ चलो अब हम क्या करते हैं, अलॉटमेंट मांगते हैं। Share allotment debit to share capital. कितने शेयर्स हैं? एक लाख शेयर्स पे, एक लाख शेयर पे चार रुपए, चार लाख रुपए का अलॉटमेंट मांगेंगे। चार लाख में से ऑलरेडी कितना आ चुका है, तीन बीस आ चुका है, तो रिसीव कितना होगा? Bank account debit to share allotment only eighty thousand, सिर्फ अस्सी हजार आएगा। वो भी कौन देगा? ये देगा। तीन बीस में से दो चालीस इसके एडजस्ट करते एट्टी से लेने हैं, इसका तो कुछ पैसा लेना ही नहीं हमें, राइट। चलो अब चलते हैं फर्स्ट कॉल पे। Share first and final call debit to share capital, एक लाख पे तीन रुपये, तीन लाख अब यहाँ पे ध्यान से देखना इस एंट्री को। बैंक डेबिट कुछ पहले से आया हुआ है, उसको कॉल्स इन एडवांस को डेबिट करेंगे। कुछ पैसा मरा, कॉल्स इन एरियर को डेबिट करेंगे। To share first and final call. Share first and final call पे तीन लाख, पहले से कितना आया हुआ था? कॉल्स इन एडवांस में मैंने साठ हज़ार डाला था, सिक्सटी थाउजेंड का एडवांस। एरियर किसका हुआ था? एरियर हुआ था हमारे पास 160 वाले शेयर होल्डर का। 160 वाले शेयर होल्डर का मुझे एक्सेस देखने की जरूरत नहीं है, क्योंकि वो जिस कैटेगरी में था वो इस वाली कैटेगरी में था ना, फर्स्ट वाली कैटेगरी में, इसका एक्स्ट्रा पैसा अलॉटमेंट तक ही गया था। इस कैटेगरी का एक्स्ट्रा पैसा अलॉटमेंट तक ही गया था, फाइनल कॉल पे उसका कोई एक्सेस नहीं था। तो बस सिंपली एक सौ साठ रुपए पे, 160 शेयर पे कितना का है फर्स्ट कॉल? तीन रुपए का, 160 पे तीन, चार सौ अस्सी ये नहीं मिलेंगे, बाकी आपको मिल जाएंगे। हमें मिलेंगे two three nine five two zero, two three nine five two zero, two three nine five two zero ये हमें रिसीव हो जाएंगे। ठीक है, समझ आया? परफेक्ट है। बस अब मुझे क्या करना है, इन शेयर्स को फॉरफिट करना है। His shares were forfeited and then reissued. Forfeit reissue करने के लिए मुझे सब हटाना पड़ेगा। आप फटाफट से एक बार एंट्री कर लो, नोट कर लो, मैं हटा रहा हूँ। ठीक है, स्क्रीनशॉट ले लिया? चलो जी, फर्स्ट एंट्री हटा रहा हूँ मैं, और यही सबसे इंपॉर्टेंट थी। दोबारा देख लो एक बार, लेना है तो ले लो स्क्रीनशॉट। ओके, चलो सर, फटाफट से हमें जब फॉरफिट करना है तो share capital account debit, premium का कोई चक्कर ही नहीं है इसमें, होता तो फिर देखना पड़ता है कि रोना है या नहीं रोना है। जैसे पिछले क्वेश्चन में प्रीमियम नहीं मिला तो कंपनी रोई थी। Share capital debit to calls in arrears to share forfeiture. ठीक है, नंबर ऑफ शेयर फॉरफिटेड 160, कॉल्ड अप पूरा 10, 160 पे 10 रुपये यानी 1600। कॉल्स इन एरियर्स, एरियर्स है उसका 480, तो बाकी फॉरफीचर में आ जाएगा। सोलह सौ माइनस सोलह सौ माइनस चार सौ अस्सी, ग्यारह सौ बीस, ग्यारह सौ बीस का प्रॉफिट हुआ है। देखो हमें इस शेयर पे 1120 का हमें क्या हो चुका है, प्रॉफिट हो चुका है। ओके, चलिए सर, अब हम चलते हैं यहाँ पे, इससे जब हम री इशू करेंगे तो री इशू कैसे हुआ है ये, bank account debit, forfeited shares were issued at 15 per share fully paid up. वाह, 10 वाला 15 में। Bank debit to share capital to security premium, 5 10 15, multiply करो 160 से, 160 इंटू 15 करूं अगर 2400, सोलह सौ, आठ सौ, सारा ट्रांसफर कर दो। Share forfeiture account debit to capital reserve, पूरा 1120 ट्रांसफर हो जाएगा क्योंकि यहाँ पे हमने एक भी रुपए का पैसा, एक भी रुपया यूज नहीं करा फॉर फीचर के टाइम पे, ठीक है। तो दिस इज हाउ बेटा जी हम लोग करते हैं क्वेश्चंस किस चीज के, प्रो राटा अलॉटमेंट के।
अब बेटा जी आप लोगों ने शेयर्स के बड़े क्वेश्चन सारे देख लिए जो आपके पास 6 नंबर के आने हैं, है ना। हर टाइप ऑफ क्वेश्चन आज के इस लेक्चर में कवर हुआ है, आपको बस बड़े ध्यान से इनको करना है। और अगर आप इन्हीं क्वेश्चंस को दो दो तीन तीन बार कर लोगे ना, मेरे हिसाब से अगर आप मुझे कुछ भी समझते हो, अपना भाई समझते हो, टीचर समझते हो, व्हाट एवर यू थिंक, 3 बार जरूर प्रैक्टिस करना इन क्वेश्चंस की, हर क्वेश्चन तीन तीन बार करना। उसके बाद तुम किताब में कोई भी क्वेश्चन उठा लेना, तुम्हें समझ में आने लगेगा, समझे। अब इस पर्टिकुलर चैप्टर में एक छोटा सा टॉपिक और है, बैलेंस शीट, जिसके अंदर हमें शेयर कैपिटल का प्रेजेंटेशन दिखाना होता है। किताबों में इतने अच्छे क्वेश्चंस नहीं है उसके, तो मैं इस वीडियो में कुछ अच्छे क्वेश्चंस आपको कवर कर रहा हूं। इन अच्छे क्वेश्चंस को करने के बाद आपका बैलेंस शीट वाला टॉपिक भी खत्म हो जाता है। आओ अब जल्दी से बैलेंस शीट बनाना सीखते हैं और शेयर्स को समाप्त करते हैं।
Presentation of share capital in balance sheet. Balance sheet में शेयर कैपिटल का प्रेजेंटेशन कैसे होता है, presentation of share capital in the balance sheet, ठीक है। तो देखो आपको क्या करना होगा, सबसे पहले आपको इस तरीके से एक बैलेंस शीट तैयार कर लेनी है। यहाँ पे हम लिखेंगे पर्टिकुलर्स, यहाँ पे हम लिखेंगे नोट नंबर, यहाँ पे हम लिखेंगे करंट ईयर अमाउंट, यहाँ पे हम लिखेंगे प्रीवियस ईयर अमाउंट, ठीक है। और उसके बाद आपको क्या कर देना है, यहाँ पे कैपिटल लेटर्स में लिखना है इक्विटी एंड लाइबिलिटीज, उसके बाद share holders funds and then share capital. आपके सिलेबस में बच्चों शेयर कैपिटल है तो आपसे सिर्फ शेयर कैपिटल ही पूछेगा। यहाँ पे नोट 1 डाल देना, इसके अंदर वो अमाउंट आती है जो हम नीचे नोट 1 से कैलकुलेट करेंगे, ठीक है। अब नोट नंबर 1 में हम यहाँ पे डालेंगे नोट 1 और इसके अंदर हम लोग लिख देंगे शेयर कैपिटल, नोट 1, एंड इसमें हम मेंशन करेंगे शेयर कैपिटल। तो अब ये शेयर कैपिटल कैलकुलेट कैसे होता है एक्चुअल में वो आपको देखना है, ठीक है, कि शेयर कैपिटल कैसे कैलकुलेट होता है। तो शेयर कैपिटल कैलकुलेट करने के लिए बच्चे सबसे पहले तो ये चीज़ पकड़ो कि यहाँ पे हमें स्टार्टिंग में सबसे पहले लिखना है ऑथोराइज्ड कैपिटल।
सर क्या ये ऑथोराइज्ड कैपिटल बैलेंस शीट में जाता है? द आंसर इज नो, सिर्फ नोट में दिखाना है, ठीक है। ऑथोराइज्ड कैपिटल वो कैपिटल होती है जो कंपनी के एमओए में गिवन होती है कि company during its life time इतना कैपिटल रेज कर सकती है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग ऑथोराइज्ड कैपिटल लिख देते हैं, यहाँ पे लिख देते हैं इतना शेयर्स ऑफ रुपीज इतना ईच, और अमाउंट यहाँ आ जाएगा और इसे आप क्लोज कर दोगे, बस और कुछ नहीं है। दूसरा क्या आता है इसके बाद, नंबर टू आता है बच्चे issued capital. Sir issued capital क्या है? इतने शेयर्स ऑफ रुपीज इतना ईच जो किसी भी तरीके से इशू करे गए हैं, चाहे वो वेंडर को दिए गए हो, वेंडर को दिए गए हो तब भी यहाँ आएगा, पब्लिक को दिए गए हो तब भी आएगा, किसी को भी शेयर इशू करे गए हैं वो इशूड कैपिटल में आ जाएगा। क्या सर ये बैलेंस शीट में आता है? नहीं, ये भी बैलेंस शीट में नहीं आता। नेक्स्ट आता है सब्सक्राइब्ड कैपिटल, इसका खेल है सारा। सब्सक्राइब्ड कैपिटल ही सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इसी का ही सारा खेल है, ठीक है। ये जो सब्सक्राइब्ड कैपिटल है इसमें हम सबसे पहले लिखते हैं subscribed and fully paid up. Subscribed and fully paid up किसको बोलते हैं बच्चे? जब जितने का शेयर हो वो सारा पैसा मिल गया, ये याद रखना। इतने शेयर्स ऑफ रुपीज इतना ईच। सर जितने का शेयर हो सारा पैसा मिल गया का क्या मतलब है? देखो जैसे फॉर एग्जांपल टेन रुपीज का शेयर है और इस पे अभी आठ मांगे गए और आठ मिल गए, तो कुछ बच्चे कंफ्यूज होते हैं कि सर आठ का शेयर, अ, दस का शेयर था, आठ मांगे आठ मिल गए, तो फुली कॉल्ड अप और फुली पेड अप हो गया। आंसर आएगा नो, ये फुली पेड नहीं है। जब तक जितने का शेयर है ये पैसे नहीं मिल जाते तब तक ये फुली पेड नहीं होगा। फुली पेड में याद रखना दस का शेयर दस मांगे और दस मिल गया, ये इंपॉर्टेंट है। दस का शेयर नौ मांगे और नौ मिल गया तो ये भी फुली पेड नहीं है क्योंकि अभी दस पूरे नहीं हुए। जितने का शेयर है ना वो पैसा पूरा होना जरूरी है, ठीक है। इतने शेयर्स ऑफ रुपीज इतना ही चाहिए तो फुली पेड में आ गया। इसके बाद हेडिंग डलती है subscribed and not fully paid, ये वो होता है जिसमें सारा पैसा नहीं मिला, तो dash shares of rupees dash each, यहां पे अमाउंट आ जाएगी, ठीक है। इसमें से माइनस करना है बच्चे, इसमें से माइनस करना है calls in arrears. Sir calls in arrears कौन से शेयर्स का माइनस करना है? कॉल्स इन एरियर्स बच्चे यहां पे लिख लो, वो शेयर जो अभी फॉरफीट नहीं हुए, ठीक है, वो शेयर जो भी फॉरफीट नहीं हुए multiplied by amount not received, multiplied by जो अमाउंट उन्होंने नहीं दिया। देखो वो शेयर, ये इंपॉर्टेंट है, जो अभी फॉरफीट नहीं हुए। अगर शेयर फॉरफीट हो गए ना बच्चे तो वो बैलेंस शीट में आएगा ही नहीं, क्योंकि वो शेयर तो जिंदा ही नहीं है, वो शेयर एग्जिस्ट ही नहीं करते। जो शेयर जिंदा ही नहीं है वो बैलेंस शीट में क्यों आएँगे, आएँगे ही नहीं, ठीक है। ऐड करना है share forfeiture, share forfeiture add करना है, कॉल्स इन एरियर्स माइनस करना है, शेयर फॉरफीचर ऐड करना है, और फिर इस सब का जो टोटल आएगा ये, ये आप बैलेंस शीट में शो करोगे ऊपर, ये वाला अमाउंट यहां पे आप लिख दोगे, ठीक है। अब शेयर फॉरफीचर में भी बच्चों को बहुत प्रॉब्लम आता है। शेयर फॉरफीचर में कौन सी अमाउंट आती है? जब आप बड़ा शेयर का क्वेश्चन करते हो तो फॉरफीचर में कौन सी अमाउंट आती है? फॉरफीचर में बच्चे वो अमाउंट आती है जो शेयर्स फॉरफिट हुए लेकिन अभी री इशू नहीं हुए। अगर री इशू हो गए फिर तो जितना भी फॉरफीचर में पैसा था वो सब कैपिटल रिजर्व में चला जाएगा। जैसे ही आपने शेयर री इशू कर दिए तो जितना भी पैसा है वो सब गया कैपिटल रिजर्व में। कैपिटल रिजर्व में गया तो शेयर कैपिटल में थोड़ी आएगा, फिर तो वो रिजर्व एंड सरप्लस में आएगा। यहां पे क्या होता है, वो शेयर जो अभी री इशू नहीं हुए, सर अभी तो आपने बताया था कि जो फॉरफिट हो जाते हैं वो यहाँ पे आते नहीं है, ये भी तो फॉरफिट हुए, ये बैलेंस शीट में क्यों आ रहे हैं? बेटा बैलेंस शीट में इनका वो पैसा आ रहा है जो इनसे मिल गया, वो पैसा आ रहा है जो मिल गया, ठीक है, multiplied by amount received. Suppose दस रुपए मांगे थे, पांच इसने नहीं दिए, पांच तो दिए हैं ना, तो जो पांच दिए हैं वो यहां पे आएगा। ओके सॉर्टेड। ये मेन बेसिक्स हैं, पहले तो ये लिख लो, ये आपको मदद करेंगे पूरी बैलेंस शीट बनाने में। ये बेसिक्स नोट कर लो एक बार, ठीक है, स्क्रीनशॉट लो फटाफट से। अब तीन एग्जाम्पल की मदद से तुम्हारे मैं पूरे बेसिक्स क्लियर कर दूंगा, ठीक है। आओ example number one, X limited was formed with a authorized capital of rupees एक करोड़, ये रुपीस का ध्यान रखना, एक करोड़ ऑथराइज्ड कैपिटल है, divided into 10 lakh shares of rupees 10 each. 10 lakh share है, 10 रुपए का एक है, ठीक है। Company issued 60% shares to public, जनता को 60% शेयर ऑफर कर दिए कंपनी ने, ठीक है। उसके बाद लिखेंगे all the shares were Subscribed and money received, present share capital in balance sheet. सारा का सारा पैसा मिल भी गया और जनता ने सब्सक्राइब करा और मिल भी गया। आपको बोल रहा है बैलेंस शीट में दिखाओ। अब देखो इस केस में क्या करना है। अब आप क्या करोगे, सबसे पहले एक तो आप छोटा सा एक्सट्रैक्ट बना लोगे बैलेंस शीट का, previous year, current year, note number, particulars, note number, current year, previous year. यहां पे आप लिख दोगे इक्विटी एंड लाइबिलिटी, पूरा लिख लेना प्लीज। फिर आप लिख लोगे share holders fund and then share capital. यहाँ पे आप नोट वन डाल दोगे, ये ऐसे ही रहना है, ठीक है। अब यहाँ पे आप नोट बनाओगे। नोट में बच्चे सबसे पहले क्या लिखते हो, ऑथोराइज्ड कैपिटल, जो बैलेंस शीट में नहीं आता, बस दिखाना होता है। कितना है इसका ऑथोराइज्ड कैपिटल, देखो दस लाख शेयर ऑफ टेन ईच, तो हम यहाँ लिख देंगे ten lakh shares of rupees ten each, तो ये आ गया एक करोड़, खत्म। ये बैलेंस शीट में नहीं आता, इसको ऐसे ही छोड़ना है, ठीक है। फिर हम लिखेंगे इशूड कैपिटल। इशूड कैपिटल कितना है, सिक्सटी परसेंट था ना, इसका मतलब छह lakh shares of rupees ten each, six lakh shares हो गए दस रुपए के, तो यहां पे आ गया बच्चे सिक्सटी लाख, ठीक है। ये भी कहीं नहीं दिखाते। इसके बाद सब्सक्राइब्ड कैपिटल, और ये लिखा है कि सारा पैसा मिल गया। अगर सारा पैसा मिल गया बच्चे तो फिर सारे के सारे फुली पेड हो गए, सारा पैसा मिल गया तो फुली पेड हो गए, नॉट फुली पेड तो कोई सा भी नहीं है। तो हम लिखेंगे subscribed and fully paid up, कितना सारा, six lakh shares of rupees ten each, पूरा साठ लाख रुपए आपका, ये आपका यहां बैलेंस शीट में आ जाएगा करंट ईयर में। This is sixty lakhs sorted. इस तरीके से बच्चे हमारा पूरा का पूरा तैयार हो जाता है बैलेंस शीट का नोट और बैलेंस शीट। Done, simple. अब देखो इसमें मैं इसका स्क्रीनशॉट ले लो पहले, फिर मैं इसको थोड़ा सा चेंज करूंगा क्वेश्चन को। इसी क्वेश्चन की मदद से मैं आपको सारे केसेस करा दूंगा। डन। चलो अब देखो, अगर मैं यहां पे बोल दूं कि दस रुपए का एक है और यहां पे एक लाइन ऐड कर दूं, यहां पे एक लाइन ऐड कर देते हैं, company issued sixty percent shares to the public and called rupees eight only. Low.
अगर मैं ऐसा लिख दूं कि कंपनी ने सिर्फ आठ रुपए ही कॉल करे हैं, दो रुपए कंपनी ने कॉल ही नहीं करे, ठीक है, कंपनी ने सिर्फ कितना कॉल करा, आठ रुपए ही कॉल करे हैं, तो अब क्या इंपैक्ट आएगा सर, क्वेश्चन में क्या चेंज आएगा? देखो इस सिनेरियो में बच्चे यहां पे ये बदल जाएगा, ये बदल जाएगा और ये बदल जाएगा, बाकी सब सेम है भाई। ऑथोराइज्ड वही रहेगा, इशूड वही रहेगा, सब्सक्राइब्ड में फर्क आ जाएगा। सबसे पहले आएगा सब्सक्राइब्ड एंड फुली पेड। अब सोचो बच्चों, कंपनी ने अभी दो रुपए कॉल ही नहीं करे, दस रुपए का शेयर था, कंपनी ने सिर्फ आठ रुपए ही मांगे हैं, दो मांगे ही नहीं। अगर दो मांगे ही नहीं तो फुली पेड कोई भी नहीं है, फुली पेड कोई सा भी नहीं है, तो यहां तो डैश लग जाएगा। दूसरा आएगा subscribed and not fully paid, subscribed and not fully paid. अब आ जाएंगे यहां पे सारे शेयर्स, छह lakh shares of rupees ten each, कितना मांगा, एट कॉल्ड अप, आठ रुपए मांगे, तो इस बार सिक्स लाख इंटू एट, अड़तालीस लाख रुपए आपको रिसीव होंगे इस बार, फोर्टी एट लाख। इस बार बैलेंस शीट में यहाँ पे फोर्टी एट लाख आएगा, समझे? फुली पेड में वो पैसा आता है जब सारा पैसा मिल जाए, अगर सारा मिला ही नहीं तो यहाँ पे नहीं आएगा। सॉर्टेड? चलो अब हम एक नया क्वेश्चन करते हैं, इसका स्क्रीनशॉट लेना है, ले लो जल्दी से। अब एक नया क्वेश्चन करते हैं। अब एक काम करता हूं, इसको हटा देता हूं, इसकी जरूरत नहीं है। All the shares were subscribed and money received, यहां पे लिखते हैं except the final call of rupees two from mister X holding दो हजार शेयर्स। देखो अब स्क्रीन, अब देखो क्वेश्चन में क्या फर्क आया। क्वेश्चन वही है, सभी शेयर सब्सक्राइब हुए, सभी का पैसा भी मिला, लेकिन एक दो हजार शेयर पे बच्चों फाइनल कॉल दो रुपए का नहीं मिला। सर दो रुपए का फाइनल कॉल नहीं मिला, नहीं मिला तो इसको एरियर बोलते हैं, ठीक है। अब देखो बैलेंस शीट पे क्या इंपैक्ट आएगा। अब तुम्हें ये पता चल गया कि टोटल अमाउंट यहाँ पे आती है, तो मैं इसको तो हटा रहा हूँ, आपको पता ही है कि यहीं पे आना है, ओके। इसमें भी ऑथराइज इशूड सेम रहेगा, सब्सक्राइब्ड का खेल है, तो हमें जो मेन सीखना है ना वो सब्सक्राइब्ड सीखना है। अब देखो जी, ये आपका सब्सक्राइब्ड कैपिटल है, मैं उम्मीद कर रहा हूं कि ऑथराइज्ड इशूड लिख लोगे आप। ये आपका सब्सक्राइब्ड कैपिटल है। इसमें बच्चों सब्सक्राइब्ड, सबसे पहले यही फॉर्मेट हमें मदद करेगा, एंड फुली पेड ये आ जाते हैं, उसके बाद सब्सक्राइब्ड And not fully paid आ जाते हैं, ठीक है। लेस कर देते हैं हम लोग क्या, कॉल्स इन एरियर्स, और ऐड हम लोग क्या कर देते हैं, शेयर फॉरफीचर, ठीक है। अब देखो क्वेश्चन क्या बोल रहा था। क्वेश्चन ने टोटल, टोटल 10 लाख शेयर्स थे, पब्लिक में 60% इशू करे गए थे, यानी कि 6 लाख शेयर्स हैं जो ऑफर करे गए थे, सही बात है। इन 6 लाख शेयर्स में से एक चिंटू है जिसका नाम है एक्स, उसने अपने 2 रुपए नहीं दिए। इसके पास कितने पैसे हैं? इसके पास 2000 शेयर हैं। 2000 शेयर अलग कर दो, five lakh ninety eight thousand share अलग कर दो, सही बात है। एक चिंटू ने तो पैसे नहीं दिए, बाकी ने तो दिए। 2000 वाले ने पैसे नहीं दिए, बाकी ने दिए। तो जो 2000 वाले ने पैसे नहीं दिए ना बच्चे, ये तो हो गए नॉट फुली पेड, क्योंकि इसने 10 में से 8 ही दिए, 2 तो दिए ही नहीं, है ना। और ये कौन है? ये है फुली पेड, ये है फुली पेड, क्योंकि इन्होंने सारा पैसा दे दिया। तो इस बार जो फुली पेड है उसमें कितने आएंगे? Five lakh ninety eight thousand shares of rupees ten each, five lakh ninety eight thousand, तो पूरा आ जाएगा फिफ्टी नाइन लाख एट्टी थाउजेंड। ये तो यहां आ गया फिफ्टी नाइन लाख एटी थाउजेंड। अब अगर हम नॉट फुली पेड पे चलें तो नॉट फुली पेड में कौन से होंगे? 2000 shares, 2000 shares of rupees 10 each, तो दो, दो हजार पे दस, बीस हजार रुपये तो ये हो गए। एरियर कितना है? एरियर है बच्चे इन्हीं 2000 शेयर पे कितना, कितना नहीं दिया था इसने, 2 रुपये नहीं दिए थे। 2000 शेयर पे 2 रुपये, 4000 का हमारे पास एरियर आ गया। फॉरफीचर कुछ नहीं आएगा सर, फॉरफीचर क्यों नहीं आएगा? फॉरफीचर तो तब आता है जब फॉरफीट होने के बाद जो रीइशू नहीं होते, यहाँ तो फॉरफीट ही नहीं हुए तो इसका कोई काम नहीं है, ठीक है। तो ये आपके पास अब बैलेंस आएगा, कितना आ जाएगा सर? Fifty nine lakh eighty thousand plus twenty thousand minus four thousand, fifty nine lakh ninety six thousand, fifty nine lakh ninety six thousand ये आपका बैलेंस शीट में शेयर कैपिटल में चला जाएगा। समझे कैसे करना है कॉल्स इन एरियर्स को? नॉट फुली पेड दिखाओ, पहले ऐसी टेबल बना लेना, कितने पे पूरा पैसा मिल गया, कितने पे नहीं मिला। जिन पे नहीं मिला वो नॉट फुली पेड, जिन पे मिल गया वो फुली पेड। फिर नॉट फुली पेड में एरियर ऐसे दिखाना है। डन, सॉर्टेड बच्चे, ठीक है। इसका स्क्रीनशॉट ले लो। अब हम नेक्स्ट केस पे चलते हैं। ओके, अब मैं नेक्स्ट केस पे चल रहा हूँ, इसको हटा रहा हूँ, इसको भी हटा रहे हैं। बड़े ध्यान से करना, कोई दिक्कत नहीं आएगी तुम लोग को, ये आसानी से बन जाएगा। ओके, हाँ, ये 2000 शेयर ऑफ 100 ईच, ये भी हटा दो, ये भी हटा दो, बस। अब क्वेश्चन में मैं थोड़ा सा बदलाव करूँगा, क्वेश्चन में थोड़ा सा चेंज करेंगे। सर क्या यही क्वेश्चन रहेगा, एक्स लिमिटेड ऑथराइज कैपिटल वही है, 10 लाख वही है, कंपनी ने इतने शेयर्स ऑफर करे, सभी शेयर सब्सक्राइब हो गए और पैसा मिल गया, एक्सेप्ट फाइनल कॉल 2 का मिस्टर एक्स से नहीं मिला। उसके बाद एक लाइन जोड़ दूंगा, company forfeited all shares of mister X. Company ने मिस्टर एक्स के सभी शेयर फॉरफिट कर दिए, एक लाइन जोड़ दी मैंने बस इसके अंदर। पहला केस क्या था, सब पे पैसा मिल गया। दूसरा केस क्या था, पूरा कॉल ही नहीं करा। तीसरा केस क्या था कि पैसा मर गया, एरियर हुआ। चौथा केस हमने फॉरफिट कर दिए, ठीक है, हमने क्या कर दिए, फॉरफिट कर दिए। अब समझो टोटल शेयर्स कितने थे, 6 लाख। 6 लाख शेयर पे चिंटू के पास 2000 शेयर हैं जिसने पैसा नहीं दिया, 2000 शेयर अलग कर दो। यहां पे 598 शेयर्स पे पैसा मिला, इन पे पैसा मिला, इन पे पैसा नहीं मिला, सही है। अब ये जो 2000 शेयर हैं ये कंपनी ने कर दिए बच्चों फॉरफीट, ये कर दिए फॉरफीट। अगर फॉरफीट कर दिए ना बेटा तो याद रखना वो बैलेंस शीट में नहीं आएंगे, वो बैलेंस शीट में नहीं आएंगे। सर बैलेंस शीट में शेयर्स आते कौन से हैं? तो जो शेयर्स आपके बैलेंस शीट में आते हैं ना वो होते हैं subscribed, subscribed minus forfeited plus reissued. ये याद रखना, जितने सब्सक्राइब हुए माइनस जो फॉरफिट हो गए वो हटा दो, अगर री इशू हो गए तो वो ऐड कर दो, है ना भाई। जैसे फॉर एग्जांपल हमारे गांव में 1 लाख लोग हैं, अब बाढ़ आई और हमारे गांव में से 10 लोगों को आगे ले गई, ठीक है, तो वो चले गए हमारे पास से, फॉरफिट हो गए, तो अब 1 लाख में से 10 कम हो गए ना, वो तो हमारे गांव में नहीं रहे, लेकिन पीछे से 10 और बह के आ गए, भाई पीछे से भी तो बाढ़ आई रही है, तो वो पूरे हो गए। तो वही काम है, जो चले गए वो हटा दो, जो रीइशू कर दिए वो ऐड कर दो, ये याद रखना, ठीक है। Subscribed minus forfeited plus reissued. अब फिलहाल क्या हुआ है, यहाँ रीइशू की बात नहीं हो रही, ये फॉरफिट हो गए हैं। अगर फॉरफिट हो गए हैं बच्चे तो ये तो बैलेंस शीट में आने ही नहीं है। अगर फॉरफिट हो गए हैं तो ये तो बैलेंस शीट में आने ही नहीं है। बैलेंस शीट में सिर्फ और सिर्फ वो शेयर्स आएंगे जो ऑलरेडी अलाइव शेयर्स हैं, एग्जिस्टिंग शेयर्स हैं। ये तो मर गए, फॉरफिट हो गए, ये आने ही नहीं है, ठीक है। तो यहां पे आप क्या करोगे, देखो इस बार सिर्फ और सिर्फ subscribed and fully paid main रहेगा, जो कि है five lakh ninety eight thousand shares of rupees ten each, तो ये आ जाएगा fifty nine lakh eighty thousand. इसके बाद बेटा जी नॉट फुली पेड में 2000 थे बट वो फॉरफिट हो गए, वो तो नहीं आने, ये तो आने नहीं। लेकिन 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 जो इस पे पैसा आपने जब्त करा है, क्योंकि अभी रीइशू तो करे नहीं, मैंने क्या लिखवाया था आपको, मैंने आपको यहाँ पे क्या लिखवाया है, वो शेयर जो भी रीइशू नहीं हुए यानी फॉरफिट हुए हैं, रीइशू नहीं हुए इनटू अमाउंट रिसीव्ड, वो तो ऐड करना है भाई। टोटल इनसे कुछ ना कुछ पैसा तो मिला था। इस चिंटू ने, इसके पास 2000 शेयर थे, इससे आपने 10 रुपए मांगे हैं, इसने 2 नहीं दिए तो भैया 8 तो दिए हैं। वो पैसा आपने इसका जब्त करा ना, जब रीइशू कर दोगे फिर तो वो कैपिटल रिजर्व में चला जाएगा, अभी तो यही है तो उसको जोड़ो यहाँ पे, वो ऐड करना है, ये याद रखना बस। जितने शेयर रीइशू नहीं हुए, जो सिर्फ फॉरफिट हुए हैं, ओके, 2000 शेयर फॉरफिट हुए और इस पे जितना मिल गया, कितना मिल गया, 8, 16,000 रुपए, वो आप यहाँ पे ऐड करोगे तो ये आ जाएगा आपके पास 5996, ये आपके पास यहाँ आ जाएगा 5996, ये आपका इस बार बैलेंस शीट में जाएगा, ये याद रखना, ठीक है। जितने शेयर्स फॉरफिट हुए हैं लेकिन अभी रीइशू नहीं हुए वो यहाँ पे आएगा। जल्दी से स्क्रीनशॉट लो, ये क्वेश्चन बहुत बढ़िया था, इसका फटाफट से स्क्रीनशॉट ले लो। हो गया जी, सॉर्टेड, डन। अच्छा जी सर, अब सर इसके बाद हम और कौन-कौन सा केस बना सकते हैं, आ जाओ आपको इसके और केस दिखा देता हूँ। और केस क्या बन सकता है सर? और केस बन सकता है बच्चों, कंपनी ने ये फॉरफिट कर दिए, अब लिखते हैं and reissued at rupees nine fully paid up. Company ने री इशू कर दिए नौ रुपए में फुली पेड अप, नौ रुपए में फुली पेड अप समझ गए, दस वाला नौ में। अब बच्चों अगर दस वाला नौ में हो ना तो आपको फर्क नहीं पड़ता कि कितना पैसा मिला। याद करो जब दस वाला नौ में हो तो क्या एंट्री करते हो, bank debit, share forfeiture debit to share capital. यहां तो दस ही आएगा, यहां एक, यहां नौ, तो शेयर कैपिटल में तो दस ही आ रहा है ना। देखो यहां भी लिखा है फुली पेड, ठीक है। तो इस बार क्या हुआ देखो, कंपनी के पास छह लाख शेयर्स कंपनी ने इशू करे थे, एक चिंटू था जिसके पास दो हजार शेयर थे, इसने पैसा नहीं दिया, 598 ने पैसा दे दिया, ये तो फुली पेड थे, ये तो फुली पेड थे ही। ये इसने पैसा नहीं दिया तो कंपनी ने करे फॉरफीट, फॉरफीट करने के बाद चिंटी को दे दिए ये सारे शेयर, री इशू कर दिए, री इशू कर दिए तो भैया इस पे भी पूरा पैसा मिल गया, री इशू कर दिए तो इस पे भी पूरा पैसा मिल गया और इस पे भी पूरा पैसा मिल गया, तो फिर तो ये सारे ही फुली पेड हो गए, हो गए ना सारे फुली पेड। तो इस बार नॉट फुली पेड में बच्चों कुछ नहीं आएगा, क्योंकि कॉल्स इन एरियर्स में हम लोग क्या लिखते हैं, देखो कॉल्स इन एरियर्स में हम लोग लिखते हैं वो शेयर जो अभी फॉरफिट नहीं हुए, चिंटू के तो फॉरफिट हो गए थे, और यहाँ लिखते हैं जो अभी रीइशू नहीं हुए वो तो रीइशू भी हो गए हैं, तो कोई कैटेगरी बचती ही नहीं है। तो ये सीधा सीधा सब्सक्राइब्ड एंड फुली पेड में आ जाएंगे इस बार पूरे के पूरे छह लाख शेयर्स of rupees ten each. पूरे साठ लाख रुपए आपके बैलेंस शीट में चले जाएंगे, पूरे साठ लाख रुपए आपके बैलेंस शीट में चले जाएंगे। ठीक है जी, डन। आओ अब तुम्हें दिखाता हूं सबसे स्पेशल केस और सबसे खतरनाक case. Let suppose company issued एक lakh shares of rupees ten each. Company ने इशू करे एक लाख शेयर, दस रुपए का एक है। ठीक है, आगे लिखा है ऑल शेयर्स वर सब्सक्राइब्ड, सभी शेयर सब्सक्राइब हो गए, एंड मनी रिसीव्ड, और पैसा मिल गया, एक्सेप्ट, एक्सेप्ट पांच हजार shares of Chintu who failed to pay rupees three on final call. Chintu ने तीन रुपए फाइनल कॉल पे पे नहीं करे, तीन रुपए फाइनल कॉल पे पे नहीं करे। ठीक है जी, उसके बाद आगे आएगा three thousand shares were forfeited, इसमें से तीन हजार शेयर फॉरफिट हो गए, and fifteen hundred shares were reissued to Chinti at rupees nine fully paid up. देखो ये है सबसे एक्सट्रीम केस और ये बच्चों को सबसे ज्यादा परेशान करता है, जबकि इसमें कुछ नहीं है। आप पॉज करके चाहे खुद एक बार ट्राई कर लो, फिर मैं सिखाता हूं। ठीक है, देखो सबसे पहले बच्चों सब्सक्राइब्ड कैपिटल, ऑथोराइज्ड इशूड आप खुद लिखोगे, ऑथोराइज इसमें तो गिवन नहीं है तो डैश लगा दोगे, इशूड गिवन है वहां से शुरू कर देना। ठीक है, सब्सक्राइब्ड कैपिटल सबसे पहले सब्सक्राइब्ड एंड फुली पेड यहां पे लिखते हैं बच्चे, उसके बाद subscribed and not fully paid लिखते हैं, इसमें से लेस करते हैं हम लोग कॉल्स इन एरियर और ऐड करते हैं हम लोग शेयर फॉरफीचर। ठीक है, अब मुझे टेबल की जरूरत पड़ेगी। देखो टोटल कितने शेयर्स थे, एक लाख शेयर्स थे, टोटल एक लाख शेयर्स थे बच्चों, दस रुपए का एक था, सभी शेयर खरीद लिए गए, पैसा मिल गया, बस चिंटू के पांच हजार शेयर पे पैसा नहीं मिला। पांच हजार पे अगर पैसा नहीं मिला तो इसका मतलब नाइन्टी फाइव थाउजेंड पे तो पैसा मिल गया, नाइन्टी फाइव थाउजेंड पे तो सारा पैसा मिल गया। ठीक है, अब चिंटू के पांच हजार शेयर थे बच्चों, पांच हजार शेयर में से कंपनी ने सिर्फ 3000 ही फॉरफिट करे, 5000 में से 3000 फॉरफिट करे। तो आपको पता क्या करना है, दो कैटेगरी बना लेनी है। 5000 थे ना, 3000 फॉरफिट कर दिए, 2000 फॉरफिट नहीं करे, पैसा तो दोनों पे नहीं मिला, दो कैटेगरी बना लो। आप बोलो कि एक 2000 शेयर्स हैं, ये भी चिंटू के हैं, इस पे भी इसने पैसा नहीं दिया। एक 3000 शेयर है, ये भी चिंटू के हैं, इस पे भी इसने पैसा नहीं दिया। ऐसा लिख सकता हूं, 5000 शेयर जिन पे पैसा नहीं मिला, उसको मैंने दो पार्ट्स में तोड़ लिया, 2000 3000। बट मैंने क्यों तोड़ा, क्योंकि 3000 वो हैं जो फॉरफिट हो गए, ये फॉरफिट हो गए, ये फॉरफिट नहीं हुए थे, यहां पे हमें अब हेल्प मिलेगी। जो फॉरफिट हो गए उन्हें अलग कर लो, जो फॉरफिट नहीं हुए उन्हें अलग कर लो, ठीक है। और 3000 में से कितने रीइशू कर दिए, 1500 रीइशू कर दिए, इसमें से 1500 रीइशू कर दिए। 3000 में से 1500 रीइशू करे तो कितने रीइशू नहीं करे, 1500 रीइशू कर दिए, 1500 रीइशू नहीं किए। ये इंपॉर्टेंट है देखना। ये टेबल आपने बना लिया तो ये आपके लिए बहुत आसान है, ठीक है, परफेक्ट है। अब यहां पे आप एक कैलकुलेशन समझो, एक कैलकुलेशन समझो, कैटेगरी को समझना बड़े ध्यान से कि यहां कैटेगरी क्या है। तो बच्चे सबसे पहले 95,000 शेयर्स तो वो हैं जिन पे पूरा पैसा मिल गया, ये तो फुली पेड है, फुली पेड है। 2000 शेयर वो हैं जिन पे पैसा नहीं मिला और ये फॉरफिट भी नहीं हुए, तो ये नॉट फुली पेड है। 1500 वो हैं जो रीइशू कर दिए गए, अगर रीइशू कर दिए गए तो ये भी फुली पेड हैं। रीइशू कर दिए पूरे में, देखो साफ साफ लिखा है 9 रुपए फुली पेड में, ठीक है। अगर ये फुली पेड ना लिखा होता तो फिर ये नॉट फुली पेड में आ जाते, बस इतना ही डिफरेंस था। तो देखो हम वैसे भी कैसे देखते हैं, total number of shares issued, 1 lakh share subscribe करे गए थे, माइनस फॉरफिटेड, फॉरफिट कितने हुए 3000, प्लस रीइशूड, रीइशू कितने हुए 1500, तो 1 लाख माइनस 3000 प्लस 1500, 1 लाख माइनस 3000 प्लस 1500, 98,500 शेयर्स बैलेंस शीट में आएंगे। 98,500 शेयर्स हैं जो बैलेंस शीट में आएंगे। अब इस 98,500 में से कितने फुली पेड और कितने नॉट फुली पेड, देखो आपके सामने ही है, 95 और 1500, 95 और 1500 कितने हो गए, ये फुली पेड है। देखो 95 और 1500, 96,500 और 2000 नॉट फुली पेड है, ये नॉट फुली पेड है। तो ये तो हो गए आपके फुली पेड, ये हो गए नॉट फुली पेड। ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए, ये टेबल ही आपको मदद करेगी, इस टेबल को ध्यान से देखना। ये कैटेगरी अलग अलग कर लो भाई, 1 लाख शेयर्स थे, 95 ने तो पूरा पैसा दिया, 5000 में पूरा पैसा नहीं दिया लेकिन कुछ फॉरफिट हुए, तो जो फॉरफिट हुए वो अलग, जो नहीं हुए वो अलग। फॉरफिट के बाद री इशू हो गए, री इशू हमेशा फुली पेड होता है अगर फुली पेड लिखा हो, ये फुली पेड, ये फुली पेड, तो ये हो गए हमारे टोटल फुली पेड शेयर्स और ये नॉट फुली पेड है। आओ सबसे पहले सब्सक्राइब्ड एंड फुली पेड, तो फुली पेड एक 95 और एक ये 15, 96,500, 96,500 शेयर्स ऑफ रुपीज 100 का था, 10 का था, 96,500 शेयर्स ऑफ रुपीज 10 ईच, ऑफ रुपीज 10 ईच, तो ये आ जाएगा 9,65,000, ये आ जाएगा 9,65,000, ठीक है। अब नॉट फुली पेड में क्या आएगा सर? नॉट फुली पेड में आएंगे हमारे पास ये 2000 शेयर्स, 2000 शेयर्स ऑफ रुपीज 10 ईच, तो ये तो आ गए 20,000, ये तो आ गए हमारे पास 20,000, ठीक है। अब हमें माइनस करना है calls in arrear. Sir calls in arrear किसका होता है? वो शेयर जो अभी फॉरफिट नहीं हुए, ये 2000 वाले, ये फॉरफिट नहीं हुए ना, ये कॉल्स इन एरियर में हम लिखते हैं वो शेयर जो फॉरफिट नहीं हुए, 2000 इंटू इसने जो नहीं दिया, क्या नहीं दिया था इसने? फाइनल कॉल नहीं दिया था बस, who fail to pay final call on 3 rupees, ये इसने नहीं दिया, तो 6000 इसमें से माइनस हो जाएगा कि नहीं दिया। ऐड क्या होगा? वो शेयर जो अभी रीइशू नहीं हुए, कौन से शेयर रीइशू नहीं हुए थे? देखो 3000 में से 1500 तो रीइशू हो गए, तो जो भी फॉरफीचर का पैसा था वो कैपिटल रिजर्व में गया, रीइशू नहीं हुए वो तो यही है। पंद्रह सौ, 1500 पे कितना पैसा? वो पैसा जो आपको मिल गया, भाई 3 नहीं मिला तो 7 तो मिल गया होगा, 1500 पे 3 नहीं मिला ना, 7 तो मिल गया होगा। 1500 पे 7 कितना आ जाएगा? 1500 पे 7, दस हजार पाँच सौ, दस हजार पाँच सौ, इसको जोड़ दो तो 965 प्लस बीस हज़ार प्लस दस पाँच सौ माइनस छः हज़ार, nine eighty nine five hundred. ये बेटा आपका फाइनल वैल्यू है जो आपकी बैलेंस शीट में शेयर कैपिटल में जाएगी। ये क्वेश्चन सबसे बड़ा है और ये क्वेश्चन सबसे ज़्यादा परेशान भी कर सकता है, बट ये इसका एक्सट्रीम लेवल है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं बनता। डन, सॉर्टेड। आओ अब एक और फाइनल दिखाता हूँ इसी तरीके का। अब हम ओरली करने की कोशिश करेंगे, ज़्यादा टेंशन नहीं लेंगे। फॉर एग्जाम्पल 1 लाख शेयर्स हैं, ठीक है, 10 रुपए का एक है, 1 लाख शेयर्स हैं, 10 रुपए का एक है। बहुत साफ साफ लिखा हुआ है कि 10,000 शेयर पे 2 रुपए नहीं मिले, बड़े साफ साफ लिखा हुआ है कि 10,000 शेयर पे 2 रुपए नहीं मिले, ठीक है। तो हम क्या बोलेंगे सर कि 1 लाख है ना, 10,000 पे नहीं मिले तो 90,000 पे तो मिल गए, इस पे तो मिल गए, ये अलग। 10,000 पे नहीं मिले जिसमें लिखा हुआ था हाफ वर फॉरफिटेड, आधे फॉरफिट कर गए थे, 10,000 के आधे फॉरफिट हुए, आधे फॉरफिट नहीं हुए, तो मैं बोलूंगा 5,000 अलग है और 5,000 अलग है। पैसा इसने भी नहीं दिया, पैसा इसने भी नहीं दिया, लेकिन फॉरफिट सिर्फ ये हुए, फॉरफिट सिर्फ ये हुए। और उसके बाद लिखा हुआ था इसमें से 3,000 वर रीइशूड, सारे रीइशू हो जाए तो बात ही कुछ नहीं है, टेंशन ही फ्री है हम, लेकिन सिर्फ 3,000 रीइशू हुए हैं तो ठीक है। इसमें से रीइशू कितने हो गए?
रीइशू हो गए तीन हजार। तो सर रीइशू कितने नहीं हुए ये जरूरी है देखना। पांच हजार में से तीन हजार रीइशू हो गए तो दो हजार रीइशू नहीं हुए। तो अब देखो फुली पेड में क्या क्या आएगा। फुली पेड में एक तो इसने सारा पैसा दे दिया और एक इसने, क्योंकि मैं कंसिडर कर रहा हूं कि ये तीन हजार रीइशू हुए एज फुली पेड। ओके, तो नाइन्टी और थ्री, नाइन्टी थ्री थाउजेंड पे दस रुपए तो फुली पेड में आ जाएंगे, that is ninety three, nine lakh thirty thousand, nine lakh thirty thousand fully paid में आ गए। नॉट फुली पेड में कौन से बचे, बस ये पांच हजार, क्योंकि ये तो फॉरफिट हो गए, ये तो आने ही नहीं। पांच हजार बचे, तो नॉट फुली पेड में पांच हजार पे दस, पचास हजार। उसके बाद इसका एरियर, इसने क्या नहीं दिया था, पांच हजार पे कितना नहीं दिया था, दो रुपए। पांच हजार पे देखो दो रुपए नहीं दिए थे, पांच हजार पे दो नहीं दिए थे, तो यानी दस हजार का एरियर हो गया। प्लस क्या करना है, प्लस करना है वो जो री इशू नहीं हुए, री इशू कितने नहीं हुए, दो हजार, और उस पर वो पैसा जो मिल गया, कितना मिल गया, आठ, दो नहीं मिला तो आठ मिल गया ना, तो ये हो गया सिक्सटीन थाउजेंड, ये आप प्लस कर दोगे। सॉर्टेड। यही प्रोसीजर है बच्चों, बड़ा सिंपल सा काम है इसमें। नौ लाख तीस हजार plus fifty thousand plus sixteen thousand minus ten thousand, nine lakh eighty six thousand इसका आंसर आ जाएगा। तो अगर आप शेयर कैपिटल देख रहे थे, ढूंढ रहे थे, तो ये वीडियो में जितने मैंने केसेस कराए हैं इसके बाद आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। इससे आपका तीन नंबर का सवाल अगर बैलेंस शीट का आया तो पक्का है, आप आसानी से कर लोगे। एक बात याद रखना, if shares were issued at premium, अगर शेयर्स प्रीमियम वाला केस आ जाए, प्रीमियम पे आ जाए, तो आपको क्या करना है, प्रीमियम को इग्नोर कर देना, प्रीमियम का कुछ नहीं करना बच्चे। अगर शेयर प्रीमियम पे इशू हुए हैं तो आप प्रीमियम को जस्ट इग्नोर कर दोगे, प्रीमियम यूज ही नहीं होगा। ऐसे ही देखो जैसे नॉर्मल क्वेश्चन है। सॉर्टेड। आई होप आप लोग को ये टॉपिक समझ आ गया होगा। और तो गाइज ये था हमारे पास Issue of Shares का एक कंप्लीट वीडियो जिसमें बहुत सारे क्वेश्चंस करे। अगर आप इसको एट अ स्ट्रेच देखोगे, लेके बैठोगे दो घंटा, तो बहुत ही शानदार तरीके से आपका चैप्टर तैयार होता है। Issue of Shares, Issue of Debentures बहुत अच्छे तरीके से हमने कवर करा है। एंड बस आपको इनको एक बार करते चलना है, एट अ स्ट्रेच बैठ के करना है। अगर ये दो घंटे का वीडियो है ना तो तुम्हें ढाई घंटे लगने चाहिए इस पे, क्योंकि तुम रोक के ध्यान से समझ के देख के लिखोगे हर चीज। एट अ स्ट्रेच करना, दो तीन बार देखना, थोड़ा एफर्ट लगेगा इसके अंदर। अपने पूरे जीवन के अगर तुम्हें ढाई घंटे एक, एक बार में लग रहे हैं, तीन बार लगाओ, साढ़े सात आठ घंटे लगाओ इस टॉपिक पे। आठ घंटे तुम लगाओगे ना
मैं गारंटी के साथ बोल सकता हूं कि तुम्हारा ये टॉपिक तैयार हो जाएगा, तुम्हारे नंबर नहीं कटेंगे इस किताब में। Alright, thank you so much guys for joining me in this GNG series. Accounts हमारा कंप्लीट है, बिजनेस स्टडीज हमारा कंप्लीट है, कुछ ही देर में हम लोग खत्म करेंगे हमारा economics. Thank you so much everyone.